तो यार खाना कहाँ पर बनता है? खाना तो हमें पता है ना, खाना कौन बनाता है, फोटोसिंथेसिस चैप्टर पढ़ रखा है। ये क्या है? ये है लीव्स है। ग्लूकोज के फॉर्म में खाना बन रहा है, बट आपको ये भी बताया था बच्चों ग्लूकोज सिंथेसिस वाला फॉर्म है। तो यार सोर्स से सिंक में लाने के लिए कोई ना कोई जरिया तो होना चाहिए। जैसे हमारे शरीर में एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए we have a proper circulatory system. अब आपको पता है कि प्लांट ने पानी की जो एब्जॉर्बेंस की कैपेसिटी है, ठीक है, ये वाली एबिलिटी किसको दे रखी है? जड़ों को दे रखी है।
Hello students, welcome back to the Raftaar series. और आज हम डिस्कस करने वाले हैं plant physiology का एक और section, that is transport in plants. तो यार हमने बहुत अच्छे अच्छे चैप्टर्स plant physiology के कवर कर रखे हैं, ठीक है, जो बहुत दिग्गज है। तो ये बहुत इजी और थोड़ा कंसेप्चुअल है, स्टोरी लाइक है, थोड़ी कहानी टाइप है, है ना। और नाम से भी पता चल रहा है बच्चों की Transport का मतलब क्या होता है। अगर हम लिटरल मीनिंग में जाएं तो what do you mean by transport? Transport का मतलब होता है चीजों को भेजना। जैसे आपको भी कोई चीज भेजनी होती है तो आप बहुत सारे मीन्स ऑफ Transport का इस्तेमाल करते हो, ठीक है। जैसे आजकल अगर बहुत छोटे एरिया में भेजना है, दिल्ली में ही जैसे Transport करना है, आपको कोई चीज आपकी रह गई है, तो हम we fast का करते हैं, या और भी बहुत सारे शुरू हो चुके हैं मीन्स, है ना, चीजों को भेजने के लिए, है ना। नहीं तो अगर बहुत दूर भेजना है तो हम कुरियर सर्विसेज की हेल्प लेते हैं, ब्लू डार्ट हो गया, डीटीडीसी हो गया। तो Transport का लिटरल मतलब तो हम सबको पता है। प्लांट्स के अंदर भी यार, इवन इन एनिमल्स के केस में भी चीजों का Transport कराना पड़ता है। जैसे हमारे पास ब्लड के थ्रू चीजों का Transport होता है because we have a proper circulatory system. But यार प्लांट के पास क्या कोई सर्कुलेटरी सिस्टम है? सोचो, सोच लिया तो जवाब तुम्हें मिल गया होगा कि नहीं यार। तो फिर प्लांट कैसे Transport करता है, ठीक है, क्या Transport करता है और क्यों Transport करता है? तीन क्वेश्चन आपके मन में आ रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर lecture में आज हम बहुत छोटी सी चीज कवर करने वाले हैं, क्यों, क्या और हाउ, ठीक है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बच्चों उसी से, ठीक है। मैं, मैं आपसे तीन सवाल पूछ रही हूं, मन में जवाब सोच लेना कि हम सबसे पहले पढ़ेंगे कि why there is a need of transport, transport की जरूरत पड़ ही क्यों रही है, ठीक है। और इस चैप्टर में पर्टिकुलरली हम, अ, एंजियोस्पर्म्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि एंजियोस्पर्म जो हमारे हायर प्लांट्स होते हैं बच्चों, प्लांट किंगडम में पढ़ोगे, उनमें ट्रांसपोर्टेशन कैसे होती है, ठीक है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे वाई, ठीक है, हाउ and what to transport, and what to transport. तो जैसे यार आपको पता है वाई, क्यों जरूरत पड़ रही है। फॉर एग्जाम्पल दो चीज हम पढ़ेंगे, हमें पानी को भेजना है या मिनरल्स को भेजना है या फूड को भेजना है, ठीक है। अगर मैं फूड की बात करूं, किसकी बात करूं, फूड की बात करूं, तो यार खाना कहां पर बनता है? खाना तो हमें पता है ना, खाना कौन बनाता है, फोटोसिंथेसिस चैप्टर पढ़ रखा है। ये क्या है? ये है लीव्स है, है ना। लीव्स हमारी कैसी होती हैं? लीव्स हमारी फोटोसिंथेटिक होती हैं। क्यों? क्योंकि इनके पास क्या होते हैं बच्चों, मीसोफिल सेल। मीसोफिल सेल के पास सारे पिगमेंट्स होते हैं जो लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं और खाना बनाते हैं। खाना किस फॉर्म में बनता है वो भी हमने पढ़ रखा है, ग्लूकोज के फॉर्म में, ठीक है। ग्लूकोज के फॉर्म में खाना बन रहा है, बट आपको ये भी बताया था बच्चों ग्लूकोज सिंथेसिस वाला फॉर्म है, ठीक है, ग्लूकोज सिंथेसिस वाला फॉर्म है, Transport होने वाला फॉर्म ग्लूकोज नहीं है। तो खाना बन तो गया, तो इसको किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, सुक्रोज में, ठीक है। और आपको पता है बच्चों फोटोसिंथेसिस सिर्फ और सिर्फ कहां हो सकती है, ये सिर्फ और सिर्फ फोटोसिंथेटिक सेल्स में हो सकती है, लाइक लीव्स। स्टेम परफॉर्म करेगा नहीं, रूट तो बिल्कुल ही नहीं कर सकता, कहीं कहीं पर स्टेम ग्रीन होते हैं तो थोड़ा बहुत वो भी कर लेते हैं, बट रूट, रूट का तो कोई लेना देना नहीं फोटोसिंथेसिस के लिए, बट रूट को भी तो खाना चाहिए ना। तो यहां पर खाना कहां पर बना, लीव्स में। तो लीव्स क्या है यहां पर, सोर्स है। किसका सोर्स है, खाने का सोर्स है। तो जहां पर कोई चीज बनती है हम उसको क्या बोलते हैं, सोर्स। तो खाना कहां पर बन रहा है, लीव्स पर, तो दैट इज सोर्स। तो यार सोर्स कहीं और है, सोर्स कहां पर है, लीव्स। रूट को चाहिए, जिस सेल को चाहिए बच्चों, जिस सेल को चाहिए हम उसको क्या बोलते हैं, जिस सेल को चाहिए हम उसको बोलते हैं सिंक। क्या बोलते हैं बच्चों, सिंक। तो यार सोर्स से सिंक में लाने के लिए कोई ना कोई जरिया तो होना चाहिए। जैसे हमारे शरीर में एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए we have a proper circulatory system. Plants के पास वो सर्कुलेटरी सिस्टम तो नहीं है, है ना। खाना लीव से बन रहा है, रूट को भी चाहिए। तो इस खाने को Transport करने के लिए हमें किसकी मदद लेनी पड़ती है, Transport की मदद लेनी पड़ती है। तो एक रीजन तो हमने पढ़ लिया, वाई, बिकॉज सोर्स और जो सिंक है वो डिफरेंट है, बनता कहीं और है, जरूरत कहीं और भी हो सकती है, पहला रीजन, ठीक है। ये हमने फूड के रिस्पेक्ट में पढ़ा। नेक्स्ट हम किसके रिस्पेक्ट में पढ़ सकते हैं, मान लो पानी है, ठीक है, ये सॉइल है, आपको पता है सॉइल में क्या होगा, पानी तो हम सॉइल में ही डालते हैं, वाटर है, ठीक है। और प्लांट की जो जड़ें होती हैं बच्चों, प्लांट की जो जड़ें होती हैं वो सॉइल में होती हैं, ठीक है। ये रही, ये हो गया इसका स्टेम, एक यहाँ पर बना लो इसकी लीव्स, ठीक है। अब आपको पता है कि प्लांट ने पानी की जो एब्जॉर्बेंस की कैपेसिटी है, ठीक है, ये वाली एबिलिटी किसको दे रखी है, जड़ों को दे रखी है, रूट्स को दे रखी है। तो ये रूट्स क्या करते हैं, पानी को एब्जॉर्ब करेंगे। पानी कहाँ पहुँच गया, रूट की सेल्स में पहुँच गया। लेकिन क्या पानी सिर्फ रूट को चाहिए? नहीं यार, पानी तो सबके लिए इंपॉर्टेंट है ना, ओवरऑल ग्रोथ के लिए इंपॉर्टेंट है वाटर, क्योंकि फैक्टर्स अफेक्टिंग ग्रोथ में हमने पानी का इस्तेमाल देख रखा है। फोटोसिंथेसिस जो लीव्स में होती है वहाँ पर भी पानी चाहिए, चाहिए ना। दैट मीन्स ये जो पानी सॉइल से रूट में पहुँचा है इसको ऊपर भेजना पड़ेगा, ऊपर मतलब स्टेम के पास, और कहाँ भेजना होगा, लीव्स के पास। दैट मीन्स यहाँ पर भी सोर्स पानी का क्या था, सॉइल। सॉइल से कहाँ पर चला गया, रूट। रूट से इसको डिफरेंट एरियाज में जाना है। तो यहाँ पर भी देखो ना, पानी रूट ने एब्जॉर्ब किया, सोर्स वो था, जरूरत और जगह पर भी थी, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर भी हमने देखा कि क्यों ट्रांसपोर्टेशन की जरूरत पड़ रही है, ट्रांसपोर्टेशन की जरूरत क्यों पड़ रही है वो हमने देख लिया है। तो वाई रीजन कवर हो चुका है, ठीक है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे हाउ. क्या पढ़ेंगे, हाउ इट इज डन। चलो देख लेते हैं how it is done. How के लिए दो तरीके हैं, एक होता है Short Distance Transport. आज के lecture में बच्चों हम Short Distance Transport को ही कवर करेंगे, और एक होता है लॉन्ग डिस्टेंस Transport. अभी बहुत ब्रीफ में समझा रही हूँ शॉर्ट डिस्टेंस और लॉन्ग डिस्टेंस। शॉर्ट डिस्टेंस का मतलब है यार पड़ोसी वाले सेल में जाना है, पड़ोसी वाले सेल में जाना है तो बहुत इजी है क्योंकि डिस्टेंस ज्यादा नहीं है ना, तो चाहे वो डिफ्यूज कर जाए, ठीक है। इसके भी तरीके होते हैं। शॉर्ट डिस्टेंस हम अभी कवर करेंगे, इसमें आता है Active Transport, इसमें आता है पैसिव Transport, जिसका थोड़ा बहुत जिक्र हमने सेल वाले चैप्टर में करा। अगर बहुत दूर तक भेजना है, रूट से लेकर के लीव्स तक जाना है, तो भैया diffusion वगैरह काम नहीं करता, क्योंकि बड़ा बड़ा ही स्लो प्रोसेस है। Diffusion से मान लो पानी चाहिए, पानी भेजना है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल सुनते जाना, मान लो पानी जाना है यहाँ से लेकर के टॉप तक, और प्लांट की हाइट हमसे भी बहुत बड़ी होती है। हम तो मैक्सिमम हाइट अगर जाएँ तो सात फीट जाते हैं, सात फीट तो रेयर इंसानों में देखने को मिलती है, नहीं तो जनरल एवरेज हाइट तुम्हें पाँच फीट दिखाई देती है।
है ना। प्लांट्स तो हमसे भी बहुत बड़े हैं, 10 फीट, 15 फीट, 30, 90, नब, मतलब इतने लंबे लंबे हो सकते हैं। यूकेलिप्टस कितना बड़ा है। तो जब जड़ से एकदम टॉप तक जाना है तो Diffusion से अगर मान लो पानी जाने की कोशिश करेगा ना, पता नहीं सालों में पहुंचेगा, तब तो, तो प्लांट ही नहीं बचेगा, पानी का क्या करेगा। तो हमें कोई एफिशिएंट मीन्स चाहिए जो फटाफट पानी को नीचे से ऊपर तक पहुंचा दे, ठीक है। तो वो नीचे से ऊपर जब पानी जाता है तो उसको हम बोलते हैं लॉन्ग डिस्टेंस Transport, ठीक है, लॉन्ग डिस्टेंस Transport. और इसमें हम मदद लेते हैं वैस्कुलर टिश्यूज, इसको भी डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो हमने देख लिया चाहे खाना हो चाहे पानी, दोनों को हम शॉर्ट या लॉन्ग डिस्टेंस Transport से भेज सकते हैं। तो ये शॉर्ट और लॉन्ग नाम क्यों है? डिपेंडिंग अपॉन द डिस्टेंस। अब कौन से Transport में किसकी मदद लेते हैं वो आगे पढ़ेंगे। फिर हमने लिखा था नेक्स्ट व्हाट टू Transport, ठीक है, व्हाट टू Transport. तो क्या क्या Transport करते हैं? एक तो आपने देख लिया हम क्या Transport करते हैं, फूड Transport करते हैं, ठीक है। फूड किस फॉर्म में Transport करते हैं? सुक्रोज के फॉर्म में, ठीक है। और क्या Transport करते हैं? अभी देखा था आपने, पानी को Transport किया था। एनसीईआरटी में लिखा हुआ है बच्चों, मिनरल्स भी Transport होता है। और क्या लिखा हुआ है? हार्मोन्स भी Transport होता है। क्या होता है? हार्मोन्स भी Transport होता है। तो हमने बहुत ही सिंपल भाषा में ये समझ लिया कि जरूरत क्यों है, ठीक है, कैसे करना है और किन चीजों का Transport होना है। अब हम ये पढ़ेंगे कि ये जो फॉर्म्स हैं ये ऑर्गेनिक है या इनऑर्गेनिक है, ये इंपॉर्टेंट है। ये तो पूरे चैप्टर में पढ़ना ही है, पूरा चैप्टर इनके ऊपर बेस्ड है, पर स्टार्टिंग में ये चीजें लिखी हुई है इंट्रोडक्टरी सेक्शन में। तो सुनो, फूड प्लांट के अंदर बन रहा है, किस फॉर्म में बन रहा है? सुक्रोज के फॉर्म में। और आपको पता है बच्चों ये कैसा फॉर्म है? This is the organic form. अच्छा, आप सोच रहे होगे यार, आपके दिमाग में आ तो ये जरूर रहा होगा कि अगर खाना ग्लूकोज के फॉर्म में बन रहा है तो ग्लूकोज के फॉर्म में ही Transport हो जाता है ना। बिल्कुल सही बात है। क्यों मेहनत कर रहा है पहले उसको सुक्रोज में कन्वर्ट करने में? देखो, ग्लूकोज बहुत ही सिंपल शुगर है, इज अ मोनोसैकेराइड, बहुत जल्दी टूट जाएगा। मान लो उसको लीफ से रूट तक जाना है, ऐसा ना हो कि रूट में पहुँचने से पहले ही रास्ते में वो इस्तेमाल कर लिया जाए। जैसे एक बार वो केस नहीं हुआ था जोमैटो वाला, अ, कि किसी ने ऑर्डर किया था, अब ऑर्डर फूड तो प्रिपेयर्ड है ना, कच्चा तो है नहीं, इट्स ऑलरेडी प्रिपेयर्ड, बस उसको खोल करके खाना है। तो जो डिलीवरी पार्टनर था जोमैटो का एजेंट जो था, उसको बाद में फायर कर दिया गया था।
जो भी एक्स वाई जेड रीजन उसने दिया हो, तो आपने देखा होगा कि उसने उसकी वीडियो शूट कर ली थी, वो फ्लाईओवर के नीचे बैठ करके खा रहा था, है ना। मतलब टारगेट लोकेशन से पहुँचने से पहले ही उसका इस्तेमाल कर लिया गया, कर लिया गया ना, इजंट इट। यहाँ पर भी ऐसा हो सकता है कि ग्लूकोज यहाँ पर पहुँचने से पहले, उसको जाना रूट तक था, पहुँचने से पहले बीच में उसको कोई खा ना ले, तो हमें कोई एक ऐसा फॉर्म चाहिए, एक कॉम्प्लेक्स फॉर्म चाहिए जो आसानी से टूटे ना। तो इसलिए हम ग्लूकोज को किसमें कन्वर्ट करते हैं, सुक्रोज में। सुक्रोज डाइसैकेराइड है, आसानी से टूटेगा नहीं, कॉम्प्लेक्स फॉर्म है, ग्लूकोज से तो ज्यादा कॉम्प्लेक्स है ना, और दूसरा ये रिएक्टिव नहीं होता इतना, ठीक है। इस वजह से हम सुक्रोज के फॉर्म में ट्रांसपोर्टेशन कराते हैं खाने की प्लांट्स के अंदर। और वो फॉर्म कैसा है, ऑर्गेनिक फॉर्म है। पानी बाहर से प्रोवाइड किया जा रहा है, पानी देते ना पौधों को, बाहर से प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। और you know this is which form, inorganic form. Okay, minerals, minerals मैंने आपको एनाटॉमी वाले ही सेक्शन में पढ़ाया था बच्चों कि मिनरल्स दोनों फॉर्म में ट्रेवल करता है, organic as well as inorganic, ठीक है। किस किस फॉर्म में ट्रेवल कर सकता है, ऑर्गेनिक फॉर्म में, आगे इस चैप्टर में भी लिखा हुआ है, as well as inorganic form. जैसे फॉर एग्जाम्पल नाइट्रोजन का एग्जाम्पल ले लो। फॉर एग्जाम्पल नाइट्रोजन एक बहुत एसेंशियल एलिमेंट है प्लांट की ग्रोथ के लिए, ठीक है। नाइट्रोजन ऑर्गेनिक फॉर्म में भी ट्रेवल करता है। कौन सा ऑर्गेनिक फॉर्म होगा नाइट्रोजन का जो प्लांट के केस में ट्रेवल करता है? That is amino acids. Amino acid जो Transport किया जाता है that is the organic form of nitrogen. Inorganic में क्या आ जाएगा बच्चों? इनऑर्गेनिक में आ जाएगा हमारा नाइट्रेट आ गया, हमारा नाइट्राइट आ गया, ठीक है। ये सारे कैसे फॉर्म्स हैं? इनऑर्गेनिक फॉर्म्स हैं नाइट्रोजन के। तो आप खुद ही देख सकते हो, आपके पास जो सबूत है कि minerals they can travel in both form, organic as well as inorganic. Hormones की बात करूँ तो हार्मोन्स किस फॉर्म के होते हैं बच्चों? ऑर्गेनिक फॉर्म। और हार्मोन कौन कौन से होते हैं प्लांट्स के केस में, ये तो हमने पढ़ ही रखा है। तो ये चार चीजों का Transport है और किस फॉर्म में Transport होते हैं वो हमने कवर कर लिया है, ठीक है। इसके बाद हम क्या पढ़ेंगे, सारा इंट्रोडक्टरी सेक्शन शुरुआत की लाइन चल रही है बच्चों। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है एनसीईआरटी में, सुनना। हमें पता है, देखो जब हम Short Distance Transport की बात करते हैं, सुनना ध्यान से, जब हम Short Distance Transport की बात करते हैं तो उसमें किस चीज, किसकी किसकी मदद लेते हैं? हम diffusion की मदद लेते हैं, ठीक है। और किसकी मदद लेते हैं हम? हम Facilitated diffusion की मदद लेते हैं।
और किस चीज से Short Distance Transport कराया जा सकता है? Active Transport. और क्या होता है बच्चों? साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग, साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग। ये नाम थोड़े बहुत हमने ऑलरेडी पढ़े हुए हैं बच्चों सेल वाले टॉपिक में, बट इस lecture में हम और ज्यादा डिटेल में देखेंगे और ये भी देखेंगे इन सब में डिफरेंस क्या है। ठीक है, ये सारा किस में आएगा? Short Distance Transport में, जिसको हमें एक एक करके पढ़ना है। जब हम लॉन्ग डिस्टेंस Transport की बात करते हैं तो शॉर्ट डिस्टेंस बहुत स्लो होता है। ठीक है, अगर कोई पैदल चल रहा है बच्चों, क्योंकि उनको लगता है पास में ही जाना है, तो पास में जाना है, पड़ोसी के यहाँ कुछ खाना बनाए, खाना देने जाना है, तो हम पैदल चल के जाएँगे। ठीक है, तो आपको पता है पैदल चलने में टाइम तो ज्यादा लगेगा ना, लेकिन हम पैदल क्यों चल रहे हैं? क्योंकि पास में ही जाना है। सिमिलरली जब डिस्टेंस बहुत छोटा होता है प्लांट्स के केस में, पड़ोसी वाले सेल में ही पानी भेजना है, तो इतनी मेहनत क्यों करनी, इनका इस्तेमाल कर लो, diffusion का, इसका, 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 किसी का भी इस्तेमाल करके Transport करा सकते हो। बट यार तुम्हें दस किलोमीटर दूर जाना है तो तुम्हारी चॉइस है यार, तुम पैदल जाओगे जा सकते हो, लेकिन टाइम बहुत ज्यादा लगेगा, हो सकता है खाना ठंडा हो जाए या या और भी बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, खाना ठंडा हो जाए या जिनको भूख लगी है वो कुछ और ही खा के बैठे, तुम रास्ते में ही हो, तो टाइम बहुत ज्यादा लगता है। तो क्या उठाओगे? स्कूटी उठाया निकल गए, है ना। तो लॉन्ग डिस्टेंस Transport को एफिशिएंट बनाने के लिए हमें कुछ चीजों का मदद लेना पड़ता है। ठीक है, तो ये लॉन्ग डिस्टेंस Transport में क्या क्या आ जाएगा बच्चों? लॉन्ग डिस्टेंस Transport में हम किसकी मदद लेते हैं एफिशिएंट बनाने के लिए? और हम हेल्प लेते हैं वैस्कुलर टिश्यू की, like xylem and phloem, xylem and phloem. और जब जाइलम और फ्लोएम Transport कराते हैं, ऐसी ट्रांसपोर्टेशन को हम क्या बोलते हैं बच्चों? ऐसी ट्रांसपोर्टेशन को हम बोलते हैं ट्रांसलोकेशन। ये हमने एनाटॉमी में देख लिया था बच्चों कि फ्लोएम किसका Transport कराता है? फूड का। जाइलम किसका Transport कराता है? पानी का और मिनरल्स का, पानी का और मिनरल्स का। जनरल केस जो अभी तक आपको पता है, जनरल केस जो अभी तक आपको पता है, ठीक है। अब देखो ये तो हो गया ब्रीफ। अब एक चीज और एनसीईआरटी जो लिखती है, अब ध्यान से सुनते जाना, ठीक है, ध्यान से सुनते जाना। अगर मैं यही वाला पेज इस्तेमाल करूं, ये देखो एक केस बनाते हैं, पेड़ बनाते हैं, ये पेड़ की रूट है, ये इसकी स्टेम है, और ये इसका लीफ है, ठीक है, ये इसकी लीफ है। यहाँ पे भी एक और केस बनाते हैं। अच्छा, उससे पहले जाइलम और फ्लोएम क्या है? जाइलम और फ्लोएम पाइप है, वो पाइप जो Transport कराती है। तो दो पाइप्स बना लेते हैं ना, दो पाइप्स बना लेते हैं। ये वाली पाइप क्या करेगी? ये जाइलम की पाइप है, ये किसकी पाइप है? ये फ्लोएम की पाइप है। यार देखो, हमने एनाटॉमी ऑलरेडी पढ़ रखा है, अब ये मत सोचना ऐसे ही होते हैं आजू बाजू जाइलम और फ्लोएम, मतलब इनकी प्लेसमेंट किसी और तरीके से होती है, हम उस पर नहीं जा रहे हैं because we have already taken the chapter of anatomy, ठीक है। अब आपको समझना है, अभी ये तो पता है ना कि अंदर वैस्कुलर टिश्यूज प्रेजेंट होते हैं, कौन से? जाइलम और फ्लोएम। मान लो ये क्या है तुम्हारा जाइलम, ठीक है, और ये क्या है बच्चों आपका फ्लोएम, ये क्या है आपका फ्लोएम। अब ध्यान से सुनना, होता क्या है यार, फ्लोएम यहाँ फूड है, मतलब सॉरी लीफ है, लीफ क्या बनाती है? खाना, ठीक है, खाना लीफ बना रही है, बट खाना रूट को भी चाहिए, चलो ठीक है, तो फूड कहाँ से कहाँ आ जाएगा? फूड ट्रैवल करेगा लीफ से रूट में, ठीक है, बिल्कुल सही बात है। अब सोचो लीफ सारी गायब है, लीफ सारी गायब हो चुकी है, क्योंकि एक सीजन आता है ना पतझड़ का, तो उसमें नई लीव्स आ रही होती है, पुरानी लीव्स तो कोई होती नहीं। अब देखना होगा क्या, ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अब लीफ ने खाना रूट को तो भेज दिया, रूट सारे खाने को इस्तेमाल नहीं करता, कुछ को खा के एनर्जी ले लेता है और कुछ को वो स्टोर कर लेता है। जैसे हमारे घर में भी खाना बच जाता है ना, तो हम उसको फ्रिज में रख देते हैं स्टोर करके। सिमिलरली ये भी खाना कुछ स्टोर करके रख लेता है। तो रूट किसकी तरह बिहेव कर रहा है? रूट स्टोरेज ऑर्गन की तरह बिहेव कर रहा है। तो जिस टाइम पर नई लीव्स आ रही होती है तो उनको खाना चाहिए ना अपनी ग्रोथ के लिए, तो उस टाइम पर सोर्स कौन हो जाता है? रूट। तो खाना उस टाइम पर, उस टाइम पर रूट से, एक सेकेंड दूसरा पेन इस्तेमाल करते हैं, खाना उस टाइम पर रूट से लीफ में जाएगा। तो आप देख सकते हो कि जो खाने का Transport है जो फ्लोएम के थ्रू हो रहा है वो यूनिडायरेक्शनल नहीं है, एक से ज्यादा डायरेक्शन में ट्रैवल करता हुआ दिखाई दे रहा है। इसीलिए फ्लोएम की Transport को एनसीईआरटी क्या लिखती है? एनसीईआरटी क्या लिखती है? Multi directional.
मल्टी डायरेक्शनल, या इसको हम और क्या कह सकते हैं बच्चों, अगर मैं इसका पर्टिकुलरली केस लूं तो रूट से, रूट से यहां गया, यहां से यहां आया, तो हम इसको क्या बोलते हैं, बाई डायरेक्शनल। एनसीईआरटी ने ये दोनों वर्ड का इस्तेमाल कर रखा है। शुरुआती टेक्स्ट, टेक्स्ट में देखोगे तो मल्टी डायरेक्शनल वर्ड का इस्तेमाल है, लिखा हुआ है कि फ्लोएम के थ्रू जो Transport होता है that occurs in multi directional. आगे जाओगे जब एक्चुअली फ्लोएम Transport पढ़ाते हैं तो वहां पर बाई डायरेक्शनल का इस्तेमाल है। रीजन हमने देख लिया है। नेक्स्ट आते हैं जाइलम। यार जाइलम तो पानी को करेगा, किसको करेगा, पानी को करेगा, है ना। पानी कहां से लेगा ये, सॉइल से। सॉइल में वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, इसको रूट एब्जॉर्ब कर लेता है। रूट एब्जॉर्ब करने के बाद पानी किसको पहुंचाएगा, जाइलम को, क्योंकि पानी पहुंचाने वाला पाइप जाइलम है। अब क्या होता है बच्चों, पानी तो ऊपर चढ़ेगा ना, क्योंकि पानी तो सबको चाहिए, तो पानी की मूवमेंट जो जाइलम करा रहा है, और पानी के साथ साथ मिनरल्स भी हो सकते हैं बच्चों, तो पानी जिस डायरेक्शन में जा रहा है वो हमेशा नीचे से ऊपर होगा। नीचे से ऊपर का मतलब रूट से अपर साइड। तो जाइलम कैसा Transport कराता है, जाइलम की जो Transport होती है, जाइलम की जो Transport होती है that is unidirectional, that is unidirectional. Clear हो गया बच्चों? अब आप सोच रहे होंगे कि जाइलम के थ्रू क्या-क्या चीजें Transport हो सकती हैं। पानी तो Transport होता ही है, और अभी हमने पढ़ा पानी के साथ-साथ और क्या Transport हो सकता है, मिनरल्स Transport हो सकते हैं। क्या Transport हो सकता है, मिनरल्स। तो ये तो हमें पता है यार कि जाइलम की Transport कैसी है, यूनिडायरेक्शनल है, ठीक है। आगे की लाइन जब एनसीईआरटी पढ़ोगे ना, शुरुआत में ही पढ़ते रहना, वहां पर लिखा हुआ है कि न्यूट्रिएंट्स मल्टी डायरेक्शनल भी फ्लो कर सकते हैं, ठीक है। क्यों, देखो अब ध्यान से सुनना। फ्लोएम के थ्रू किस किस का Transport हो रहा है, फूड का, ये हमें पता है। फ्लोएम के थ्रू यहां लिखती हूं बच्चों, फूड का Transport हो सकता है। कुछ मिनरल्स भी हैं बच्चों जो फ्लोएम के थ्रू Transport हो सकते हैं, और कुछ हॉर्मोन्स भी होते हैं जो फ्लोएम के थ्रू Transport हो सकते हैं। और अगर मिनरल्स हॉर्मोन्स फ्लोएम के थ्रू जाएंगे, फ्लोएम वाली पाइप से जाएंगे, तो उनका Transport मल्टी डायरेक्शनल हो सकता है। कंफ्यूज मत होना, जैसा क्वेश्चन आएगा वैसा मार्क करोगे। अगर पूछा जाए, अगर पूछा जाए, देखो ऐसे, अगर पूछा जाए कि मिनरल्स को वाया जाइलम ले जाया जाएगा, मिनरल्स को वाया जाइलम ले जाया जाए तो कैसा Transport होगा, डायरेक्शन कैसी होगी, यूनिडायरेक्शनल होगा।
और अगर मिनरल्स को वाया फ्लोएम ले जाया जाए तो फ्लोएम Transport कैसा होगा? मल्टी डायरेक्शनल। और यही एनसीईआरटी के शुरुआती टेक्स्ट में लिखा हुआ है, तो कंफ्यूज मत होना, दोनों केस पॉसिबल है, वो डिपेंड करता है कि वो किस पाइप के थ्रू होते हुए जा रहा है, ठीक है, किस पाइप के थ्रू होते हुए जा रहा है। हार्मोन्स भी तुम्हारे जाइलम के साथ भी जा सकते हैं, फ्लोएम के साथ भी जा सकते हैं। एनसीईआरटी ने ये बात लिखी हुई है कि कुछ ऐसे हार्मोन्स हैं जो स्ट्रिक्टली पोलर हैं। स्ट्रिक्टली पोलर का मतलब यूनिडायरेक्शनल है। अगर वो यूनिडायरेक्शनल ट्रैवल कर रहे हैं तो पक्का से उनको कौन लेके जा रहा होगा? जाइलम। पक्का से उनको कौन लेके जा रहा होगा बच्चों? जाइलम। तो you can write this line that certain hormones, certain hormones are strictly polar, are strictly polar. और पोलर का मतलब क्या है बच्चों? पोलर का मतलब होता है यूनिडायरेक्शनल। यूनिडायरेक्शनल का मतलब एक ही डायरेक्शन में वो ट्रैवल करेंगे। और बच्चों अगर यूनिडायरेक्शनल आ गया तो आपको पता है कि कौन सा वैस्कुलर टिश्यू यूनिडायरेक्शनल कराता है, दैट इज जाइलम। ठीक है, हार्मोन्स फ्लोएम के थ्रू भी ट्रैवल कर सकते हैं, जैसा हमने डायग्राम बनाया हुआ है। और अगर ये फ्लोएम के थ्रू ट्रैवल करेंगे तो उनका डायरेक्शन कैसा होगा? मल्टी डायरेक्शनल। ठीक है बच्चों, तो ये हमने क्या पढ़ लिया है? डायरेक्शंस पढ़ लिए हैं। ठीक है, कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होना, जो चीज जाइलम के थ्रू जाएगी वो यूनी होगी, जो चीज फ्लोएम के थ्रू जाएगी वो मल्टी हो सकती है। ठीक है, तो ये हमने पढ़ लिया डायरेक्शन के रिस्पेक्ट में। उसके बाद एनसीईआरटी ने क्या लिखा हुआ है, आगे जाओगे तो एनसीईआरटी ने क्या लिखा हुआ है देखना कि कुछ लीव्स पुरानी तो होगी बच्चों, एजिंग तो नेचुरल फिनोमिना है। ठीक है, ये रूट है, ठीक है, ये स्टेम है, एक सेकेंड, ये लीफ है, ये इतनी बड़ी लीफ है, दैट मीन्स इसका बुढ़ापा नजदीक है, ये मैच्योर हो चुकी है, मर जाएगी। ठीक है, ये सेनेसेंट है, सेनेसेंट मतलब ओल्ड या एज्ड, सेनेसेंट ये हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है। सेनेसेंट का मतलब क्या होता है? सेनेसेंट लीव्स, बूढ़, बूढ़ी लीव्स है। ठीक है, ये कैसी लीव्स है? ये अभी अभी आई है, दिस इज यंग लीव्स। तो होता क्या है यार, ये बूढ़ी लीफ है, बूढ़ी लीफ तो कुछ टाइम के बाद झड़ ही जाएगी, झड़ने का बोलते हैं एब्सिशन, सारा कुछ पढ़ा रखा है पीजीआर में। होता क्या है, इनके पास भी मिनरल्स हैं, ऑब्वियसली इतने बड़े हो चुके हैं तो मिनरल्स भी भर भर के रखे होंगे, बट ये मिनरल्स के साथ झड़ जाए ये पेड़ को मंजूर नहीं है। तो पेड़ क्या करता है, ये जो मिनरल्स पुराने लीव्स में मौजूद हैं, बूढ़ी सेनेसेंट लीव्स में मौजूद हैं, इनको Transport कराया जाता है।
ओल्डर लीव से यंगर लीव्स, ओल्डर लीव से यंगर लीव्स की तरफ इनको भेजा जाता है। जैसे यार कि मान लो आप किसी कंपनी में काम करते हो और आपको रिजाइन देना है, तो आपको पता है रेजिग्नेशन के टाइम पर नोटिस देना पड़ता है, कहीं कहीं पर पंद्रह दिन का होता है, कहीं कहीं पर एक महीने का नोटिस पीरियड होता है। भैया अगर आपने एक बार रेजिग्नेशन दे दिया और आपको नोटिस सर्व करना है, अगर आपका बॉस अच्छा है तो ठीक है, जैसा चल रहा है वैसे ही चलेगा। अगर आपका बॉस थोड़ा खड़ूस है, है ना, तो वो चाहेगा कि एक महीना जितना भी है ना उसका पूरा खून चूस लिया जाए, है ना, जितना काम कराया जा सकता है उससे करा लिया जाएगा, क्योंकि उसके बाद तो भाग जाएगा, उसको तो चले जाना है। यहाँ पर भी प्लांट को पता है तो झड़ने वाला है, ठीक है, तो इसके जो भी मिनरल्स हैं उसको Transport करा देते हैं ओल्डर से यंगर लीव्स में, ओल्डर से यंगर लीव्स में। अब आप सोच रहे हो कि कौन-कौन से मिनरल्स का Transport होगा, वो हम आगे चा-, आने वाले चैप्टर में देखेंगे, मतलब आगे आने वाले टॉपिक में देखेंगे कि कुछ मोबाइल एलिमेंट्स होते हैं, मोबाइल मतलब जो घूम सकते हैं, उनको Transport करा दिया जाता है एक बूढ़ी लीफ से कहां पर, एक यंगर लीफ पर। ये बात एनसीईआरटी ने शुरुआती, अभी तो टॉपिक्स असली में शुरू भी नहीं हुआ है, ये सब कुछ शुरुआत में लिखा हुआ है कि what will happen to a old senescent leaf. तो what will happen to old senescent leaf, उनको झड़वाने से पहले, एब्सिशन कराने से पहले सारा का सारा मिनरल्स चुरा लेंगे, चुरा करके कहां भेज देंगे, उन ग्रोइंग पार्ट्स में, ठीक है, वो लीफ भी हो सकती है, कोई भी ग्रोइंग पार्ट्स हो सकता है प्लांट का, वहां पर भेज दिया जाएगा जहां पर उनको इस्तेमाल करेंगे उनकी ग्रोथ के लिए, ठीक है। तो यार हमने शुरू के जो इंट्रोडक्टरी सेक्शन है वो सारा कुछ कवर कर लिया है, ठीक है, वो सारा कुछ कवर कर लिया है, ओके। सो बच्चों अब आप एनसीईआरटी रीड करोगे आपको बड़ा मजा आएगा, क्योंकि आपने सारा एनसीईआरटी का जो लाइन है वो कवर कर लिया है, ठीक है। अब इसको समराइज कर देती हूँ, ठीक है। समराइज कैसे करेंगे सुनना। पहले तो हम क्या-क्या चीजों को Transport करा रहे हैं, फूड का Transport करा रहे हैं, ठीक है, पानी का Transport करा रहे हैं, मिनरल्स का Transport करा रहे हैं, और किसका Transport करा रहे हैं, हॉर्मोन्स का Transport कराया जा रहा है, ठीक है। फूड को कौन Transport करा रहा है, बाई, ठीक है, ऐसे करूंगी, चाहो तो मेरे साथ साथ भरते रहना सो that कि आपको और ज्यादा क्लियर हो जाए कि किसका कौन Transport करा रहा है, डायरेक्शन क्या है और किस फॉर्म में होगा, ठीक है। तो कौन कराता है फूड का Transport, फ्लोएम। फ्लोएम की अगर Transport है तो डायरेक्शन क्या होगी बच्चों, फ्लोएम की अगर Transport है तो डायरेक्शन मल्टी होगी, या एनसीईआरटी बाई भी लिखती है, आगे आपको पता चल जाएगा, ठीक है। सोर्स किस फॉर्म में होता है तो आपको ऑलरेडी पता है कि this is the organic form. पानी का कौन Transport कराता है बच्चों, पानी का Transport कराता है जाइलम, और जाइलम कैसा Transport कराता है, यूनिडायरेक्शनल।
ठीक है, मिनरल्स का कौन Transport कराता है? मिनरल्स का Transport जाइलम भी करा सकता है और फ्लोएम भी करा सकता है। ठीक है, जाइलम अगर Transport कराता है तो वो यूनिडायरेक्शनल तरीके से कराएगा, और अगर मिनरल का Transport होता है, सॉरी फ्लोएम अगर कराता है तो वो मल्टी डायरेक्शनल करा सकता है। ये एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है। ठीक है, हॉर्मोन्स के साथ भी यही किस्सा है, अगर जाइलम कराएगा तो जाइलम के थ्रू कैसा Transport होगा? यूनिडायरेक्शनल, और अगर फ्लोएम करा रहा है तो फ्लोएम के थ्रू कैसा होगा? मल्टी। और एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है कुछ ऐसे हॉर्मोन्स हैं जो स्ट्रिक्टली कैसे होते हैं? पोलर। ठीक है, पोलर मींस यूनिडायरेक्शनल। ठीक है, यूनिडायरेक्शनल। क्लियर हो गया। सोर्स हमें ऑलरेडी पता है, फूड ऑर्गेनिक फॉर्म है, वाटर इनऑर्गेनिक फॉर्म है, मिनरल्स दोनों फॉर्म में ट्रैवल कर सकते हैं, मिनरल्स दोनों फॉर्म में ट्रैवल कर सकते हैं, हॉर्मोन्स ऑर्गेनिक फॉर्म है। ठीक है बच्चों, फॉर्म्स हमने ऑलरेडी लिख लिया था तो कंफ्यूजन होने की बात नहीं है, समराइज भी हमने कर लिया है। अब स्टार्ट करते हैं यार, ये सब तो कहानी पढ़ ली, अब हम एक्चुअल में Transport किस तरीके से होगा वो शुरू करने वाले हैं। ठीक है, किस तरीके से होगा? दो तरीके हैं, शॉर्ट या लॉन्ग। तो सबसे पहले हम कवर करेंगे what is short distance transport. ठीक है, what is short distance transport. तो Short Distance Transport आज हम इस lecture में कवर करेंगे बच्चों। Short Distance Transport, Short Distance Transport. इस Short Distance Transport का मतलब क्या समझ रहे हो? ये तो बहुत बारी हमने जिक्र किया है, बट साइंटिफिकली क्या समझ रहे हो? जब पड़ोस के सेल में जाए, that means cell to cell, ठीक है, या सेल के अंदर, विद इन सेल, या जब सेल के अंदर आए दैट मींस एंट्री और एग्जिट। ठीक है, एंट्री और exit from the cell, from the cell. इसका क्या मतलब है? ये देखो, दो सेल बनाते हैं, जैसे सेकंड, ये मान लो दो एडजेसेंट सेल हैं बच्चों, ठीक है, दो एडजेसेंट सेल हैं, दो सेल को कनेक्ट करने के लिए हमारे पास क्या प्रेजेंट होते हैं बीच में? प्लाज्मोडेस्माटा। ये क्या है? ये है प्लाज्मोडेस्माटा।
दिस इज प्लाज्मोडेस्माटा, ठीक है। और ये दो आजू बाजू के सेल हैं। इस सेल में पानी है, ठीक है, इस सेल में पानी है सेल वन में। इस पानी को सेल टू में जाना है। कहाँ जाना है? सेल टू में जाना है। कैसे जाएगा? ये तो बहुत पड़ोस वाले में जा रहा है ना, बहुत थो-, थोड़ा सा डिस्टेंस है, तो थोड़े से डिस्टेंस के लिए फटाक से शॉर्ट डिस्टेंस का इस्तेमाल करेगा और यहाँ से यहाँ आ जाएगा with the help of plasmodesmata. ये मूवमेंट कैसी हुई है? सेल टू सेल हुई है। तो पहला हमने पढ़ लिया सेल टू सेल का मतलब क्या है, विद इन सेल का मतलब क्या है, ये पानी है, इस पानी को यहाँ से यहाँ तक जाना है, ठीक है। ये भी कैसा डिस्टेंस है? शॉर्ट डिस्टेंस है, ठीक है, इसे लिखा हुआ है विद इन सेल। तीसरा है एंट्री मारे सेल में या एग्जिट मारे सेल में, ठीक है। मान लो यहाँ से पानी की बाहर से क्या हो, एंट्री हो, तो ये भी कैसा Transport है? शॉर्ट डिस्टेंस। या सेल की एग्जिट हो रही हो, ये भी कैसा Transport है? Short distance. तो शॉर्ट डिस्टेंस में क्या-क्या आता है ये हमने पढ़ लिया है। एक और चीज होती है, यहाँ पर तो मैंने कॉम्पैक्टली अरेंज्ड बना दिया है सेल। मान लो दो सेल बनाऊँ ऐसे, ठीक है, दो सेल बनाऊँ ऐसे, तो इनके बीच में, दो सेल के बीच में भी तो मूवमेंट हो सकती है ना। तो ये जो बिटवीन द सेल मूव कर रहा है ये भी कैसा Transport है? Short distance Transport है। तो सबसे पहले हमने समझा कि शॉर्ट डिस्टेंस का मतलब क्या-क्या है, ठीक है। अब शॉर्ट डिस्टेंस होते कितने प्रकार से हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो प्रकार है that is diffusion. That is what? Diffusion. Diffusion लिखने और समझने से पहले पहले एक सेल बनाते हैं, ठीक है। पहले एक बनाते हैं सेल, और सेल में जो एब्सोल्यूट रिक्वायरमेंट होती है वो क्या होता है बच्चों? प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो हमने बना लिया प्लाज्मा मेम्ब्रेन। क्या बना लिया है? Plasma membrane. और हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैसी होती है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन हमारी लिपिड की बनी होती है और एक लेयर नहीं होता। कितना लेयर होता है बच्चों? बाई लेयर होता है। <coughs> कितना लेयर होता है? बाई लेयर होता है, ठीक है। तो हम क्या सबसे पहले प्लाज्मा लेयर आती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन आती है? नहीं, इससे बाहर भी एक लेयर होती है जो कौन सी होती है बच्चों? सेल वॉल की। बट सेल वॉल परमिएबल है, वो आसानी से मॉलिक्यूल्स को पास होने देती है। प्रॉब्लम आती है हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ। किसके साथ? प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ। अब समझना इस बात को, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है, ये सेल का बाहर वाला हिस्सा है, आउटसाइड, ये सेल के अंदर आने वाला हिस्सा है इनसाइड, ठीक है। एक छोटा सा सेल का हिस्सा लिया हुआ है जिसमें मेम्ब्रेन दिखाया है, दैट इज प्लाज्मा मेम्ब्रेन। अगर, अगर पानी है, पानी को सेल के अंदर आना है तो पानी सिंपली डिफ्यूज कर सकता है। क्या कर सकता है? डिफ्यूज कर सकता है, ठीक है, diffusion. और इस diffusion को क्या बोलते हैं बच्चों? अगर पानी की diffusion होती है तो एक स्पेशल वर्ड का इस्तेमाल करते हैं जिसको हम बोलते हैं ऑस्मोसिस, ठीक है। अब ध्यान से सुनते जाना। तो वाटर मॉलिक्यूल के साथ कोई परेशानी नहीं हुई, ये आसानी से डिफ्यूज करके आ गया। और क्या चीज डिफ्यूज करके आ सकती है? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन भी बड़े आसानी से diffusion के थ्रू आ सकती है। तो आप सोचो, क्या इस diffusion को कराने में कोई एनर्जी खर्च हो रही है? क्या इस diffusion को कराने में कोई एनर्जी खर्च हो रही है बच्चों? देखो, diffusion को कराने में कोई एनर्जी खर्च नहीं होगी। क्यों? क्योंकि diffusion, देखो यहां पर जो पानी का कंसंट्रेशन है वो हाई है, यहां पर अगर ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन हाई है, सेल के अंदर पानी का कंसंट्रेशन लो हो और सेल के अंदर अगर ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन लो हो तो बड़े आसानी से पानी भी अंदर आ सकता है डिफ्यूज होकर के, ऑक्सीजन भी अंदर आ सकता है डिफ्यूज होकर के। क्यों हुआ diffusion? Because there was a presence of concentration gradient. Concentration gradient का मतलब क्या होता है बच्चों? ये वर्ड हम पहले भी सुन चुके हैं रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस में। ग्रेडियंट का मतलब होता है डिफरेंस। क्या मतलब होता है? डिफरेंस। कंसंट्रेशन मतलब जैसे मान लो difference with respect to water concentration, यहां पर पानी का कंसंट्रेशन ज्यादा है, यहां पर पानी का कंसंट्रेशन कम है, तो क्या बन गया? डिफरेंस। उस डिफरेंस को हम बोलते हैं कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। तो diffusion हमेशा हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन पर होती है, ठीक है, हाई कंसंट्रेशन से लो। तो पानी के मॉलिक्यूल्स और ऑक्सीजन गैस, चाहे O2 हो चाहे CO2 हो, बड़े आसानी से डिफ्यूज कर सकते हैं। Same goes with lipid, same goes with lipid. Lipid तो सोल्यूबल है ना, ठीक है, लिपिड ये क्या है? लिपिड का मॉलिक्यूल है, और हमारी मेम्ब्रेन भी कैसी है लिपिड की, तो केमिस्ट्री में बोलते हैं ना लाइक डिसॉल्व्स लाइक, जो जैसा होगा वो उसमें डिसॉल्व होकर के आगे चला जाएगा। तो लिपिड को बड़े आसानी से भेज दिया जाता है, तो लिपिड के साथ भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो जब चीजें बड़े आसानी से कंसंट्रेशन ग्रेडियंट का मदद लेकर के सेल के बाहर से सेल के अंदर की तरफ डिफ्यूज हो जाएं, उसको हम बोलते हैं diffusion. क्या बोलते हैं बच्चों? Diffusion. तो diffusion के लिए हमने किसी चीज की मदद ली, हमने किसी भी चीज की मदद नहीं ली है, लेकिन क्या सारे मॉलिक्यूल्स ऐसे ही बड़े आसानी से डिफ्यूज हो सकते हैं? नहीं। देखो अब ध्यान से सुनना, एक और कंडीशन बनाते हैं।
प्लाज्मा मेम्ब्रेन बनाया जाए थोड़ा, पहले समझ लो फिर बस लिखना, लिखने का काम रहेगा। पहले समझ लो फिर सिर्फ लिखने का काम रहेगा। अब आपको पता है यार मेम्ब्रेन में क्या प्रेजेंट होते हैं, proteins, they are special proteins. यार कुछ ऐसे मॉलिक्यूल्स होते हैं ना, पोलर मॉलिक्यूल्स, वो Transport नहीं हो सकते हैं diffusion के थ्रू या इस लेयर के थ्रू। जैसे for example, for example we have glucose का molecule and for example we have sodium, ठीक है, या तुम कह लो पोटेशियम, ठीक है। ये कैसे फॉर्म है बच्चों, ये है पोलर फॉर्म। पोलर मॉलिक्यूल्स को अंदर भेजने के लिए हमें फैसिलिटी प्रोवाइड करनी पड़ती है। क्या करनी पड़ती है? फैसिलिटी प्रोवाइड करनी पड़ती है। देखो एक रास्ता बन रहा है, क्या बन रहा है? रास्ता बन रहा है। ये रास्ता बनाने वाले प्रोटीन को हम क्या बोलते हैं? Channel protein. क्या बोलते हैं? Channel protein. क्योंकि इस मॉलिक्यूल को, फॉर एग्जाम्पल ग्लूकोज का जो मॉलिक्यूल है, क्योंकि वो पोलर है, ठीक है, ये हमारी टेल है, ये टेल को पानी से बिल्कुल भी प्यार नहीं होता, टेल नॉन पोलर होती है, सेल वाले चैप्टर में ब-, बड़े आसानी से पढ़ रखा है। ये क्या होती है? नॉन पोलर। तो ये ग्लूकोज को इस रास्ते से आने नहीं देगी। ग्लूकोज को अंदर अगर आना है तो उसको स्पेशल रास्ते की मदद लेनी पड़ेगी। उन रास्तों को क्या बोलते हैं? चैनल। और ये चैनल किसके बने होते हैं? प्रोटीन के, इसीलिए हम इनको बोलते हैं चैनल प्रोटीन्स, ठीक है। ये क्या करते हैं? ये इस ग्लूकोज को रास्ता देंगे अंदर आने का, डिफ्यूज होने का, अंदर आने का, that is diffuse होने का। इस diffusion को हम Facilitated diffusion बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इस diffusion में हमें फैसिलिटी प्रोवाइड करनी पड़ी। किसकी फैसिलिटी? चैनल प्रोटीन की फैसिलिटी, इसलिए इसको बोलते हैं Facilitated diffusion। तो आप सोच रहे हो कि यार फैसिलिटी मिली है तो पैसे खर्च हुए होंगे, नहीं। क्यों? क्योंकि ये हाई से किधर की तरफ गया है। ये तभी होगा बच्चों जब कंसंट्रेशन डिफरेंस मौजूद हो। That means facilitated diffusion कराने के लिए कंसंट्रेशन ग्रेडियंट होना जरूरी है, तब हम सिर्फ चैनल प्रोटीन का मदद लेकर के एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल को, एक पोलर मॉलिक्यूल्स को मेम्ब्रेन के बाहर से अंदर तक ला सकते हैं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कभी कभार क्या होता है, एक सेकेंड यहां पर लिख देते हैं नो एटीपी यूज्ड।
नो एटीपी यूज्ड, ठीक है। कभी कभार क्या होता है यार कि ये जो प्रोटीन्स है, ये जो प्रोटीन्स है, थोड़ा इस मेम्ब्रेन को एक्सटेंड करो, ठीक है, इस मेम्ब्रेन को थोड़ा एक्सटेंड करते हैं। ये प्रोटीन्स, ठीक है, क्या करते हैं, एनर्जी खर्च कराते हैं। बट एनर्जी खर्च क्यों कराएँगे, अब ध्यान से सुनना। अगर मैं एक मॉलिक्यूल को ले जा रही हूँ, फॉर एग्जाम्पल सोडियम, तो अंदर ले जाने के लिए ये प्रोटीन फ्री फंड में नहीं ले जाता, ये प्रोटीन एटीपी खर्च कराता है। अब देखो एटीपी यहाँ पर टूट रही है एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के फॉर्म में। तो आप सोच रहे होगे कि मैम यहाँ पर जब सोडियम जा रहा था या ग्लूकोज जा रहा था तो यहाँ पर कोई भी एटीपी खर्च नहीं हुई, आपने लिखा है। तो यहाँ पर ऐसा क्या हुआ कि सोडियम की एंट्री पर एटीपी खर्च करना पड़ा, और एटीपी खर्च वाला Transport क्या कहलाता है, Active Transport. तो ये एनर्जी क्यों खर्च करनी पड़ी बच्चों, क्योंकि अब जो ट्रैवल है वो लो से हाई की तरफ ट्रैवल हो रहा है, that means against the concentration gradient travel कर रहा है। बच्चों दो वर्ड आपको आएगा, एक वर्ड आएगा अलोंग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, सुनने में आएगा along the concentration gradient. Along the concentration gradient का मतलब होता है हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ, और अगर ऐसा होता है तो पैसिव Transport बोला जाता है। दैट मीन्स कोई एटीपी वगैरह खर्च नहीं होती है, फ्री फंड में काम होता चला जाएगा। दूसरा होता है अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। क्या होता है, अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। और अगर अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट होगा, इसका क्या मतलब है सुन लो, इसका मतलब है कि Transport होती है लो से हाई, लो टू हाई, ठीक है। और अगर हमें लो टू हाई देना है तो हमें क्या खर्च करना पड़ेगा, हमें एनर्जी खर्च करना पड़ेगा, और एनर्जी खर्च करने वाला Transport को हम क्या बोलते हैं, Active Transport बोलते हैं। क्या बोलते हैं, Active Transport बोलते हैं। क्लियर है बच्चों? तो यहाँ पर हमने बेसिकली तीन Transport पढ़े। एक पढ़ा diffusion, ठीक है, किस किस मॉलिक्यूल का diffusion हो सकता है, बड़े आसानी से लिख लिया है। जो पोलर मॉलिक्यूल होते हैं उनको फैसिलिटी प्रोवाइड करनी पड़ती है किसकी, प्रोटीन्स की, चैनल प्रोटीन्स की, उसको हम क्या बोलते हैं, Facilitated diffusion. Facilitated diffusion क्योंकि हाई टू लो हो रहा है तो एनर्जी खर्च नहीं होती है। एक्टिव अगेंस्ट होता है तो एनर्जी खर्च करना पड़ता है। आप खुद सोच रहे होगे प्रोटीन, देखो चैनल प्रोटीन को ना बच्चों कैरियर प्रोटीन भी बोलते हैं, ठीक है, ऑल्दो थोड़ा डिफरेंस होता है, बता दूंगी क्या डिफरेंस होता है, बट आप खुद देख रहे हो कि कैरियर प्रोटीन यहां पर भी है, कैरियर प्रोटीन यहां पर भी है, बट ये कैरियर प्रोटीन फ्री में यहां पर काम कर रही है, ये कैरियर प्रोटीन एनर्जी खर्च करवा रही है, है ना। यार एक नॉर्मल सा एग्जाम्पल लेते हैं, एक एग्जाम्पल लूंगी सारा कुछ समझ में आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल यार एक मंदिर है ना साउथ में, या अगर हम राजस्थान में अजमेर शरीफ की बात करें, या साउथ में तिरुपति बालाजी की बात करें, या साई बाबा की बात करें, तो आपको पता है इन मन-, मंदिरों में, ठीक है, या दरगाह में बहुत ज्यादा लंबी लाइन लगी होती है, ठीक है। गुरुद्वारे में अम-, या हम अमृतसर की बात कर लें, ठीक है, तो बहुत लंबी लंबी संगत होती है, बहुत लंबी लंबी लाइन लगी रहती है। तो होता क्या है यार, अगर एक नॉर्मल बंदा है, ठीक है, जनरली साउथ में ऐसा होता है क्योंकि मैंने सुना है तिरुपति बालाजी के साथ, ठीक है, होता क्या है, बड़ी बड़ी लाइन लगी हुई है, कोई नॉर्मल बंदा है, श्रद्धा से आया है, श्रद्धालु है, तो वो धीरे धीरे लाइन में आगे चलता रहेगा और मंदिर के अंदर एंट्री मार जाएगा, है ना। स्लो प्रोसेस है, ठीक है, किसी पे डिपेंडेंट नहीं है, लाइन का बस वेट कर रहा है। तो स्लो मूवमेंट को हम क्या बोलेंगे, diffusion, ठीक है। तो जो श्रद्धालु लाइन से जा रहे हैं बिना किसी को पैसा वैसा दिए, तो दैट इज अ diffusion. अब कुछ होते हैं पैसे वाले, या कुछ के पास टाइम की कमी होती है, या जो लाइन में खड़ा होना पसंद नहीं करते, और ये सब आएगा तभी जब पैसा हो। फॉर एग्जाम्पल अंबानी अडानी लोग चले जाएं तो आपको लगता है कि वहां पर वो लाइन में खड़े होंगे? नहीं, उनको मिलेगी वीआईपी ट्रीटमेंट। क्या मिलेगा? VIP treatment, because they have lot of money, है ना। होगा क्या, बहुत सारे पुलिस वाले तैनात होंगे, फोर्स तैनात होती है, ठीक है, फोर्स उनको लेकर के अंदर जाएगी, बट इसके लिए उन्होंने क्या खर्चे होंगे, पैसे। यहां पर वो पुलिस वालों को आप क्या समझो, कैरियर प्रोटीन की तरह समझो। क्यों? क्योंकि वो कैरी करके अंदर ले जा रहा है। Diffusion में पुलिस की मदद ली थी हमने? नहीं, diffusion में तो हम सीधे खड़े हो गए थे और चलते जा रहे थे। अब अंबानी जी आए तो अंबानी जी के पास पैसा बहुत है, तो उन्होंने पैसे खर्च किए। पैसे खर्च करने वाला Transport कौन है? Active Transport. कैसा Transport? Active Transport. कैरी उनको किसने किया? कौन सा कैरियर प्रोटीन है? पुलिस वाले, ठीक है। अब यार वहां पर अगर केजरीवाल जी चले जाएं या नरेंद्र मोदी जी चले जाएं, तो आपको लगता है कि नरेंद्र मोदी जी पैसा खर्च करेंगे? नहीं, पुलिस वहां पे भी उनको ले जाएगी, कैरियर प्रोटीन वहां पे भी सेम है, बट पैसे खर्च नहीं हो रहे। उनके Transport को आप क्या नाम दोगे? उनके Transport को, मोदी जी के Transport को हम क्या बोलेंगे? Facilitated Transport. उनको सिर्फ फैसिलिटी दी जा रही है, पैसे नहीं लिए जा रहे उनसे, है ना। प्रोटीन दोनों में इस्तेमाल था, अंबानी में भी मोदी जी में भी। अंबानी के लिए पैसे खर्च करने पड़े, यहां पर कोई पैसे खर्च नहीं हुए, सीधा सीधा उनको सिर्फ पुलिस की फैसिलिटी प्रोवाइड की और वो अंदर चले गए। तो तीनों Transport क्लियर हो गया है सिर्फ एक एग्जाम्पल के साथ, ठीक है। तो समझने के लिए वो एग्जाम्पल याद रखना है। अब हम एक एक लाइन के एनसीईआरटी, मतलब एक एक टॉपिक उठाते हैं और लाइन टू लाइन एनसीईआरटी का डिस्कस करते चलते हैं। सबसे पहले diffusion. Diffusion कैसा प्रोसेस है? स्लो प्रोसेस है।
कैसा प्रोसेस है बच्चों? स्लो प्रोसेस है, ठीक है। कि कहां से कहां होता है? अलोंग कंसंट्रेशन ग्रेडियंट होता है, अलोंग कंसंट्रेशन ग्रेडियंट होता है। अलोंग कंसंट्रेशन ग्रेडियंट का मतलब क्या है? हाई से लो की तरफ जाएगा, हाई से लो की तरफ जाएगा। कोई पैसे खर्च करवाता है, कोई पैसे खर्च नहीं कराएगा, पैसिव होगा, ठीक है। किस किस का Diffusion हो सकता है? गैस का Diffusion हो सकता है, लिक्विड का Diffusion हो सकता है, ऑक्सीजन का Diffusion हो सकता है, ठीक है। सॉलिड्स का Diffusion बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। Diffusion ऑफ सॉलिड एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, Diffusion ऑफ सॉलिड नहीं होता, बट Diffusion इन सॉलिड होता है, Diffusion इन सॉलिड होता है, ठीक है। जैसे यार मिट्टी है, मिट्टी तो सॉलिड है ना, है ना। मिट्टी मिट्टी का Diffusion होना इम्पॉसिबल है, रेयर चांस है। बट मिट्टी में पानी डाल दो तो पानी तो मिट्टी में डिफ्यूज कर गई ना, मतलब सॉलिड के अंदर Diffusion तो हो गया ना, ठीक है। तो सॉलिड के अंदर Diffusion हो सकता है, सॉलिड सॉलिड का Diffusion नहीं हो सकता। जैसे चौक है यार, बहुत सारे चौक कर लो, सारे चौक्स जिस पे हम लिखते हैं यार, अब तो वो चौक और ब्लैक बोर्ड का सिस्टम खत्म हो गया है जनरली, नहीं तो चौक आपको पता है स्कूल में जो होता है, बहुत सारे चौक्स हैं, they are also solid, so वो उनका Diffusion होता है नहीं, बट चौक का डब्बा है, पानी डाल दो, पानी इसलिए डिफ्यूज कर जाएगा उनके अंदर। तो Diffusion सॉलिड के अंदर हो सकता है, सॉलिड सॉलिड का Diffusion नहीं हो सकता, ये एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है। ऑक्सीजन बड़े इजीली डिसॉल्व, मतलब ऑक्सीजन बड़े इजीली डिफ्यूज कर जाता है, पानी बड़े इजीली डिफ्यूज कर सकता है, ठीक है। पानी के Diffusion को ऑस्मोसिस बोलते हैं। और इसको इंडिपेंडेंट बोला गया है of any living system, independent of living system. इसका क्या मतलब है? देखो Diffusion एक सेल के अंदर हो सकता है, मान लो ये सेल लिया था, ठीक है, कि सेल लिया था, ठीक है, यहां पर वाटर मॉलिक्यूल था एक कॉर्नर पर बहुत ज्यादा अमाउंट में, यहां पर थोड़ा कम था, तो आप देखो पानी हाई से लो की तरफ डिफ्यूज हो गया। ये एक सेल के अंदर है और सेल क्या होता है? लिविंग माना जाता है। तो एक लिविंग सिस्टम के अंदर भी क्या चल गई हमारी? Diffusion चल गई। अब तुम एक बीकर उठा लो यार, एक बीकर उठा लो, बीकर कोई जिंदा तो है नहीं, बीकर तो एक लिविंग सिस्टम है नहीं, ठीक है, ये तो एक नॉन लिविंग सिस्टम है। इस बीकर के अंदर तुम पानी डाल दो, यहां पर हाई है कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है। और अब आप सोच रहे हो कि बीकर के अंदर पार्टीशन कैसे करें, है ना, चैम्बर समझ लो, ठीक है। एक चैम्बर में ज्यादा पानी है, दूसरे चैम्बर में कम पानी, ऐसे समझ लो, ठीक है। तो चैम्बर भी हमारा क्या है, चैम्बर भी हमारा क्या है, नॉन लिविंग सिस्टम है। तो दो चैम्बर में जहाँ से पानी ज्यादा होगा वो कम की तरफ प्रोसीड कर जाएगा, तो वहाँ पर कोई लिविंग सिस्टम थोड़ी था। चैम्बर हो गया, बीकर हो गया, बीकर के अंदर जो Diffusion हो रही है वो एक लिविंग सिस्टम नहीं है, that is a non living system. That means diffusion को कोई फर्क नहीं पड़ता, तुम उसको लिविंग सिस्टम के अंदर भी करा सकते हो, नॉन लिविंग सिस्टम के अंदर भी करा सकते हो। ये एनसीईआरटी की लाइन है। तो Diffusion हमने देख लिया है। यार परफ्यूम स्प्रे, स्प्रे करते हैं हम एक कमरे के कॉर्नर पर, करते हैं ना, उसकी खुशबू दूसरे कॉर्नर पे भी आ रही है। क्यों आ रही है? क्योंकि पार्टिकल्स मूव कर रहे हैं। जहाँ तुमने स्प्रे किया वहाँ ज्यादा था, है ना, जहाँ ट्रैवल कर रहा है वहाँ पर कम था। तो आपको पता है Diffusion में यही तो होता है, पार्टिकल्स मूव करते हैं from higher concentration to lower concentration, यही तो होता है फ्रेग्रेंस के साथ, ठीक है। क्यों हर हर कॉर्नर पे खुशबू आना शुरू हो जाती है, है ना, इसी वजह से। तो ये हमने देख लिया है। इसके बाद हम देखेंगे, इसके बाद हम क्या देखेंगे, फैक्टर्स देखेंगे। Factors affecting diffusion, factors affecting diffusion, factors affecting diffusion. क्या क्या फैक्टर हो सकता है बच्चों? सबसे पहला जो फैक्टर हम पढ़ेंगे that is concentration gradient. Obviously gradient difference होना बहुत जरूरी है, डिफरेंस होना बहुत जरूरी है। ये हमने रेस्पिरेशन के केमियोस्मोटिक में भी पढ़ा था और फोटोसिंथेसिस में भी पढ़ा था कि प्रोटॉन्स को भी Diffusion हो रहा था। वो अलग बात है कि वो एफ नॉट चैनल के थ्रू हो रहा था, प्रोटीन के थ्रू हो रहा था, इसलिए एनसीईआरटी ने Facilitated Diffusion लिखा हुआ है। बट Diffusion चाहे फैसिलिटेड हो चाहे नॉर्मल हो, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट होना बहुत जरूरी है। और कैसा कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, एक तरफ हाई एक तरफ लो, तो फिर पार्टिकल्स अपने ग्रेडियंट को फॉलो करता हुआ हाई से लो की तरफ ट्रैवल करता है, ठीक है। तो Diffusion कहाँ से कहाँ होती है, हाई टू लो होती है। नेक्स्ट और क्या होना चाहिए बच्चों, टेम्परेचर। अगर टेम्परेचर ज्यादा होगा बच्चों, ठीक है, तो एनर्जी ज्यादा, पार्टिकल की मूवमेंट ज्यादा, ठीक है, तो Diffusion भी ज्यादा हो जाएगा। नेक्स्ट, अगर हम प्रेशर बढ़ाएँगे तो भी Diffusion क्या हो जाता है बच्चों, बढ़ जाएगा। नेक्स्ट, डेंसिटी। अब सॉलिड्स तो बहुत कंपैक्टली पैक्ड होते हैं, तो कैसे होगा Diffusion में? तो सॉलिड में सबसे कम Diffusion होता है, ठीक है, क्योंकि उनकी डेंसिटी डेंस बहुत ज्यादा होते हैं वो।
इसके बाद इससे थोड़ा बेटर किसमें होता है? लिक्विड में। और सबसे बेटर, सबसे हाईएस्ट Diffusion किसमें होगा? रेट किसमें सबसे ज्यादा होगा? गैस में। ये एक रिलेशन भी पढ़ते हो आप बच्चों केमिस्ट्री में कि डेंसिटी का और रेट ऑफ Diffusion का इनवर्स रिलेशन है। आई गेस ट्वेल्थ में कोई लॉ है, आ, मैं एग्जैक्टली याद नहीं है मुझे, मैंने बहुत पहले केमिस्ट्री पढ़ी थी। तो इनवर्स रिलेशन होता है, ठीक है, रेट ऑफ Diffusion का, रेट ऑफ Diffusion का, ठीक है, इनवर्स रिलेशन होता है डेंसिटी का, ठीक है। अगर डेंसिटी जितनी ज्यादा, for example in case of solid, diffusion उतना ही कम। तो ये चार फैक्टर्स हैं। अच्छा, एक और फैक्टर बच्चों, एक और फैक्टर है, fifth factor, that is permeability of the membrane. Permeability of membrane. Permeability का मतलब क्या होता है? आना जाना, ठीक है। जैसे अब इसमें भी ना बहुत तरीके के मेम्ब्रेन होते हैं, एक परमिएबल, एक इम्परमिएबल, एक सेमी परमिएबल, सेमी परमिएबल, ठीक है, और एक सेलेक्टिव परमिएबल। सेलेक्टिव या इसको डिफरेंशियली परमिएबल मेम्ब्रेन बोलते हैं, डिफरेंशियली इसका एक और नाम है, ठीक है। परमिएबल का मतलब क्या होता है, सुनते जाना। परमिएबल का मतलब तब बोलते हैं हम बच्चों जब सॉल्यूट भी जाना अलाउड हो मेम्ब्रेन से और सॉल्वेंट भी जाना अलाउड हो। जब कोई एक मेम्ब्रेन दोनों चीज को अलाउ कर देती है, ऐसी मेम्ब्रेन को हम परमिएबल बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल ये मान लो सेल वॉल है, ये this is cell wall. Cell wall cell वाले चैप्टर में पढ़ा था, परमिएबल होती है, तो ये सारी चीजों को जाने देती है, पानी भी जाएगा, ठीक है, और क्या जाने देगी, सॉल्यूट को भी जाने देगी, चाहे वो ग्लूकोज हो, ठीक है, कोई भी चीज हो वो आसानी से इसके अंदर जाने देती है, इसलिए हम सेल वॉल को परमिएबल बोलते हैं। अब कभी कभार क्या होता है बच्चों, मान लो ये सेल वॉल है, इस सेल वॉल के ऊपर, इस सेल वॉल के ऊपर कुछ चीजों की डिपोजिशन हो सकती है। क्या हो सकती है? डिपोजिशन हो सकती है। जैसे हमने पढ़ा हुआ है यार, सुबरिन डिपॉजिट हो सकता है, deposition, this is deposition. Deposition किसके किसकी हो सकती है? डिपोजिशन लिग्निन की हो सकती है, ठीक है, सुबरिन की हो सकती है। अगर इनकी डिपोजिशन हो गई बच्चों, क्यूटिन की हो सकती है जिसका क्यूटिकल बना होता है। लिग्निन याद करो, लिग्निफाइड सेल वॉल, ठीक है, ये सब हमने एनाटॉमी में पढ़ा हुआ है। सुबरिन मतलब सुबराइज जो एंडोडर्मिस में होता है, जहां से पानी को पास नहीं करने देते। कैस्पेरियन स्ट्रिप्स याद करो, रूट के एंडोडर्मिस में होता है। क्यूटिन, क्यूटिकल, वैक्सी कोटिंग, है ना, जो पानी को अलाउ नहीं करती। तो बच्चों अगर पानी को अलाउ नहीं करी तो सॉल्यूट को कैसे जाने दे? तो इम्परमिएबल ऐसी मेम्ब्रेन होती है जो सॉल्यूट को भी नहीं जाने देती और सॉल्वेंट को भी पास नहीं करने देती। एग्जाम्पल साइड में लिखे हुए हैं, suberized wall, cutinized wall, lignified walls. Semi में क्या होता है बच्चों? सेमी मतलब आधा। कौन सी चीज को जाने देगा? सॉल्वेंट को जाना अलाउड है बट सोल्यूट को जाना अलाउड नहीं है। जैसे फॉर एग्जाम्पल यार एग बॉयल करते हैं ना, ठीक है, जब हम छिलका उतारते हैं तो एक पतली सी परत दिखाई देती है, ट्रांसपेरेंसी, ट्रांसपेरेंट ट्रांसलूसेंट कह लो। तो वो जो पतली सी परत होती है ना, that is semi permeable membrane. उसके अंदर आपने देखा होगा पानी चला जाता है, जब उसको छी-, छीलते हो ना तो कुछ कुछ पानी अंदर भी चले जाते हैं, बट आपको सॉल्वेंट नहीं दिखाई देगा अंदर, सॉरी सोल्यूट अंदर नहीं दिखाई देगा, ठीक है। तो सेमी परमिएबल का एग्जाम्पल क्या लिख रहे हैं हम? एग मेम्ब्रेन, ठीक है। एग मेम्ब्रेन क्या होती है? Semi permeable. सेलेक्टिव में क्या होता है बच्चों? सॉल्वेंट तो जाएगा ही जाएगा along with selected solutes, along with selected solutes. और इसका एग्जाम्पल कौन है? इसका एग्जाम्पल है हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन अभी बनाया था ना बच्चों, ये देखो आप देख लो प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या करता है? देखो प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑक्सीजन वगैरह को तो ऐसे ही जाने देगा, पानी को भी ऐसे ही जाने देगा, ठीक है, क्योंकि ये गैस है, ये वाटर मॉलिक्यूल है, इजिली डिफ्यूज आउट कर सकते हैं मेम्ब्रेन से। बट मेम्ब्रेन पर हमारे चैनल प्रोटीन्स होते हैं। क्या होते हैं? चैनल प्रोटीन्स होते हैं। तो अभी आपने देखा कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन से ये सॉल्वेंट, ये सॉल्वेंट बड़े इजिली आ गया। इस सॉल्वेंट के साथ कुछ सेलेक्टेड सॉल्यूट्स भी ट्रैवल कर सकते हैं। किसकी मदद लेकर के? चैनल कैरियर प्रोटीन्स की मदद लेकर के, चैनल या कैरियर प्रोटीन्स की मदद लेकर के, ठीक है। या कह सकते हो Facilitated Diffusion करा करके या Active Transport करा करके सोल्यूट्स को भी एंट्री कराया जा सकता है। तो वही लिखा हुआ है कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन हमारी कैसी होती है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन हमारी सेलेक्टिवली परमिएबल होती है। कैसी होती है बच्चों? सेलेक्टिवली परमिएबल होती है। तो आप देख सकते हो कि मेम्ब्रेन के अंदर आना जाना क्या कौन कंट्रोल कर रहा है? मेम्ब्रेन की परमिएबिलिटी कंट्रोल कर रही है। जिस प्रकार का मेम्ब्रेन होगा उस प्रकार से Diffusion को कराया जा सकता है, ठीक है। सो ये पांच फैक्टर्स हैं बच्चों जिसपे Diffusion डिपेंडेंट होता है। क्लियर हो गया? तो Diffusion के बाद नेक्स्ट हम क्या पढ़ेंगे? फैसिलिटी वाला Diffusion. फैसिलिटी वाला Diffusion क्यों? देखो एनसीईआरटी में एक लाइन लिखी हुई है, एनसीईआरटी की लाइन है बच्चों कि hydrophilic moiety, hydrophilic moiety, hydrophilic, hydrophilic का मतलब पढ़ रखे हमने वाटर लविंग, फिलिक मतलब love, water loving moiety, moiety का मतलब यहाँ से क्या है बच्चों, मोइटी का मतलब होता है loving. So hydrophilic moiety can not cross the membrane, can not cross the membrane, ठीक है। तुम इसको पोलर भी बोल सकते हो, polar molecule, polar molecule, like for example, like for example glucose. आप देखो ग्लूकोज एंट्री नहीं मार पा रहा था लिपिड के मेम्ब्रेन के थ्रू, क्यों? क्योंकि जो लिपिड की बाईलेयर होती है, ठीक है, उसमें ये टेल आता है, टेल हाइड्रोफोबिक होता है, टेल क्या होता है, हाइड्रोफोबिक होता है, है ना, या तुम कह सकते हो नॉन पोलर होता है। तो यार जब इसको पानी से प्यार ही नहीं है, पोलर सब्सटेंस से प्यार ही नहीं है, तो ये पोलर सब्सटेंस की एंट्री कराएगा ही नहीं, इस रास्ते से पोलर मॉलिक्यूल आ ही नहीं सकते। तो भैया अगर पोलर मॉलिक्यूल के अंदर जरूरत है तो ऐसे मॉलिक्यूल को भेजने के लिए हमें फैसिलिटी देनी पड़ती है, और उसी को हम Facilitated Diffusion बोलते हैं, जो हमने डिस्कस किया था, किया था ना कि चैनल प्रोटीन्स दे दो, भेज दो एक ग्लूकोज को चैनल के थ्रू, भेज दे, भेज दो चैनल के थ्रू, ठीक है। तो वही लिखा हुआ है कि hydrophilic moiety for example a glucose can not cross the membrane. Why? क्योंकि हमारी why, because membrane is, membrane is made up of, made up of lipid की लेयर, लिपिड की लेयर, ऐसे लिख दो लिपिड लेयर, ठीक है। अच्छा एक और चीज, अगर मैं बोलूं, अगर मैं बोलूं, मैंने आपको बताया कि पोलर मॉलिक्यूल्स नहीं क्रॉस कर सकते क्योंकि एनसीईआरटी की लाइन है, तो अगर आपसे पूछा जाए बिल्कुल नहीं कर सकते क्या, देखो ये ना के बराबर करेंगे। ना के बराबर क्यों? क्योंकि मान लो ग्लूकोज का मॉलिक्यूल आना है तो पता नहीं कितने साल में अंदर आए, सेल को जरूरत उस टाइम थी लेकिन पता नहीं कितने सालों में जाकर के एंट्री मारा, तो फायदा क्या है, तब तो, तो सेल ही नहीं बचेगा। इसलिए हम बोलते हैं ना के बराबर इसकी मूवमेंट हो रही है, ठीक है, ना के बराबर मूवमेंट हो रही है इसकी, इसलिए एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है कि it can not cross the membrane. क्यों? क्योंकि हमारी मेम्ब्रेन लिपिड की बनी हुई होती है, ठीक है। इससे हमें क्या पता चल रहा है, सेकेंड लाइन, इससे हमें ये पता चल रहा है कि जो diffusion है, जो diffusion है ये किस पे डिपेंड करता है? Depends on solubility in lipids. जो लिपिड सॉल्युबल होंगे वो बड़े आसानी से अंदर आ जाएंगे, उनके लिए कोई परेशानी नहीं है। बट जो लिपिड सॉल्युबल नहीं होते, फॉर एग्जाम्पल दिस, इनके लिए हमें फैसिलिटी प्रोवाइड करनी पड़ती है, जिसको हम फैसिलिटेड diffusion बोलते हैं। बार बार रिपीट करें जैसे तुम्हारे दिमाग में बच्चों बैठ जाए। अब हम इसमें किसकी हेल्प लेते हैं? हम इसमें हेल्प लेते हैं use of channel, use of channel protein, ठीक है, या हम क्या बोलते हैं, कैरियर प्रोटीन। चैनल दिखाया था ना, चैनल रास्ता बन जाता है, ग्लूकोज अंदर आ जाता है। कैरियर प्रोटीन क्या होता है पहले सुन लो। ये देखो, ये हमारा कैरियर प्रोटीन है। क्या करता है ये देखो, ये जो पिंक वाला है ना, ये हमारी क्या है, मेम्ब्रेन है। इस मेम्ब्रेन में पिंक वाला क्या है, कैरियर प्रोटीन है। कैरी करेगा, नाम से समझना, कैरी करेगा। तो ये एक, ये सेल के बाहर का सरफेस है, ये सेल के अंदर का सरफेस है। ये एक प्रोटीन, ये देखो, ये एक प्रोटीन बाहर से बाइंड कर जा रहा है। इसको हम क्या लिखते हैं NCERT, extra cellular molecule. Extra cellular molecule इस कैरियर प्रोटीन पर बाइंड कर जाती है, ठीक है, जिसको इन्होंने Transport प्रोटीन लिखा हुआ है। Transport प्रोटीन मतलब ये, ये है Transport प्रोटीन, या तुम इसको कैरियर प्रोटीन भी बोलते हैं। तो ये क्या करती है, इधर से बाइंड की, फिर रोटेट करके इधर को छोड़ देगी, ठीक है। इधर से बाइंड की, देखो ऐसा शेप है, इधर से बाइंड की, फिर घूम गई, घूमने के बाद इसका मुंह उधर को तरफ हो गया। ये देखो ऐसे है, ऐसे है, ठीक है। यहां पर आया एक मॉलिक्यूल, यहां पर आया एक मॉलिक्यूल, ठीक है, ये बाहर की तरफ था, ये घूम गई, घूमने के बाद इसका मुंह इधर की तरफ हो गया, जिधर की तरफ मुंह था उधर की तरफ ही एक मॉलिक्यूल था। तो आप देखो इस तरीके से ये घूमने की वजह से अंदर की तरफ छोड़ दे रहा है। तो आप यही देखो, यही एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि ये डायग्राम ये शो करता है कि एक्स्ट्रा सेलुलर प्रोटीन बाइंड कर जाएगा Transport प्रोटीन कैरियर प्रोटीन से, फिर वो Transport प्रोटीन रोटेट कर जाती है और उस मॉलिक्यूल को फिर अंदर की तरफ छोड़ देती है, ठीक है। सो ये इतना सा फर्क है एक कैरियर प्रोटीन में और चैनल प्रोटीन। चैनल प्रोटीन रास्ता बनाता है, कैरियर प्रोटीन अपने साइड में इधर से चिपकाएगा, घूमेगा, देखो अभी यहाँ चिपका था, घूम गया तो इधर की तरफ रिलीज कर देगा। बट आपके लेवल पर आप समझ जाना चैनल कैरियर सेम है, ठीक है। वो कैरियर जो एक्टिव में लगता है वो एटीपी खर्च करता है, जो कैरियर फैसिलिटेटर में लगते हैं वो एटीपी खर्च नहीं करते, क्योंकि अलोंग द मूवमेंट Transport हो रही है। ओके, ये एक एनसीईआरटी की बात थी जो मुझे आपको बतानी थी। इसके बाद ये एक पैसिव Transport है, ठीक है, पैसिव का मतलब along the concentration gradient. Along the concentration gradient का मतलब क्या है? अलोंग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट का मतलब है high to low, high to low. ठीक है, इसके अलावा एनसीईआरटी और क्या लिखती है बच्चों? एनसीईआरटी लिखती है कि इस पे कुछ कुछ चीजें दिखाई देंगी। क्या क्या चीजें दिखाई देंगी? सैचुरेशन, सब बताया जाएगा। ठीक है, saturation present, they are very selective, transport इनका सेलेक्टिव होता है। ठीक है, एक सेकेंड, सेलेक्टिव भी होते हैं, एक सेकेंड बच्चों, या तुम कहते हो specific, they are sensitive to inhibitors, sensitive to inhibitors and they can be controlled, they can be controlled. ठीक है, तो इसको याद रखना, सैचुरेशन, सेलेक्टिव, सेंसिटिव। इसका क्या मतलब है? देखो, जैसे यार वही मंदिर का एग्जाम्पल लेते तिरुपति बालाजी, ठीक है, जितने भी सारे पुलिस वाले थे वो किसी ना किसी मॉलिक्यूल के, मतलब किसी ना किसी पर्सन के diffusion में बिजी हैं। अब कोई और पर्सन आ रहा है तो क्या अब उसका diffusion होगा? नहीं, सारे के सारे पुलिस वाले तो बिजी हैं। दैट मीन्स अब जो diffusion है वो अपने मैक्सिमम रेट तक पहुँच चुकी है, उससे ज्यादा मॉलिक्यूल को हम डिफ्यूज नहीं करा सकते। फॉर एग्जाम्पल, जब आप पढ़ते हो तो इतना ज्यादा पढ़ लेते हो एक दिन में, तो आपको लगता है यार बस बहुत हो गया, आप सर के ऊपर से जा रहा है, कुछ नहीं समझ में आ रहा है ना, ना आप पढ़ाई की जा रही है ना रीडिंग किया जा रहा है, बस नींद आ रही है। दैट मीन्स तुम अपने सैचुरेशन मैक्सिमम जो उस दिन का लेवल था तुम अचीव कर चुके हो। सिमिलरली अगर सारे के सारे प्रोटीन्स इस्तेमाल हैं किसी ना किसी चीज का Transport कराने में, तब हम कहते हैं सैचुरेशन आ चुकी है। सैचुरेशन का मतलब होता है मैक्सिमम। क्या मतलब होता है? मैक्सिमम। इससे ज्यादा अब Transport नहीं कराया जा सकता because all the carrier proteins, channel proteins, they are being used up. ठीक है, सारे के सारे प्रोटीन्स यूज हो, हो रखे हैं किसी ना किसी के Transport कराने के लिए। ठीक है, और जहां जहां प्रोटीन्स का इस्तेमाल होगा वहां वहां पर सैचुरेशन आएगा। जैसे diffusion में कोई प्रोटीन का इस्तेमाल नहीं था तो वहां पर सैचुरेशन वर्ड भी नहीं था। ठीक है, सेलेक्टिव का मतलब क्या होता है? सेलेक्टिव का मतलब क्या होता है बच्चों? फॉर एग्जाम्पल अगर मैं मेम्ब्रेन बनाऊं, ये किसकी मेम्ब्रेन है? ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन की मेम्ब्रेन है।
ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर बड़े सारे चैनल्स मौजूद हैं। ठीक है, क्या मौजूद है बच्चों? बड़े सारे चैनल्स मौजूद हैं। ठीक है, किसी ना किसी चीज के Transport कराने के लिए। तो यार अगर आपको कश्मीर जाना है तो कश्मीर वाला ही रास्ता पकड़ोगे ना, कन्याकुमारी का रास्ता तो पकड़ोगे नहीं, मतलब रास्ता भी तो स्पेसिफिक है, रास्ता स्पेसिफिक है ना, जाना कहीं और है तो किसी और का रास्ता पकड़ोगे तो कहीं और ही पहुंचोगे, है ना। दैट मीन्स रास्ता स्पेसिफिक होता है एक लोकेशन तक ले जाने के लिए। सिमिलरली अगर फॉर एग्जाम्पल ये चैनल है, अगर ये चैनल ग्लूकोज का है, अगर ये चैनल ग्लूकोज का है तो इससे सिर्फ और सिर्फ ग्लूकोज ही पास होगा। अगर तुम सोचो कि थोड़ा पैसा बचाएं और इसी से हम कैल्शियम का भी Transport करा लें, पोटेशियम का भी Transport करा लें, तो इनका Transport नहीं हो सकता। तो ये, ये दर्शाता है कि ये जो चैनल्स हैं, ये जो चैनल्स हैं दे आर स्पेसिफिक, ये उन्हीं को ले जाएँगे जिनके लिए बने हैं। ठीक है, और वैसे भी बच्चों ये चैनल किसके बने हुए हैं? They are made up of proteins. ठीक है, और जैसे आप एंजाइम के बारे में पढ़ते हो ना कि प्रोटीन्स, जो एंजाइम्स होते हैं वो भी प्रोटीन के बने होते हैं, तो एंजाइम्स भी तो स्पेसिफिक होते हैं। ऐसा थोड़ी कि फोटोसिंथेसिस का अगर रिएक्शन कराना है तो रुबिस्को नहीं है तो किसी और एंजाइम से काम चला ले, नहीं होगा ना। That means enzymes are also specific, है ना, उस पर्टिकुलर रिएक्शन को कैटलाइज करने के लिए वही इस्तेमाल होंगे। सिमिलरली प्रोटीन्स के ही बने होते हैं चैनल्स, तो चैनल्स भी क्या होते हैं बच्चों? स्पेसिफिक होते हैं। ग्लूकोज का रास्ता है तो ग्लूकोज ही सिर्फ जाएगा, कैल्शियम पोटेशियम को जाने का इसमें कोई हक नहीं है। ठीक है, तो स्पेसिफिक समझ लिया हमने, स्पेसिफिक कह लो। इसके बाद ठीक है स्पेसिफिक, सेलेक्टिव, अब है नेक्स्ट सेंसिटिव। सेंसिटिव क्यों बने बोल रहे हैं बच्चों? क्योंकि प्रोटीन्स के बने, ठीक है, proteins they are highly sensitive, highly sensitive. ठीक है, प्रोटीन्स का अपना शेप होता है, दे हैव स्पेसिफिक शेप। जैसे एंजाइम का भी शेप होता है ना यार, ठीक है, बायोमोलिक्यूल्स में आप पढ़ते हो तो होता क्या है, अगर उनका एंजाइम का शेप ऑल्टर कर दो तो वो एंजाइम इनएक्टिव होती है, कुछ नहीं करा पाती, है ना। सिमिलरली अगर प्रोटीन है, इस प्रोटीन के ऊपर आकर के, इस प्रोटीन के ऊपर आकर के कोई इनहिबिटर बैठ जाए, इनहिबिटर, ठीक है, आकर के बाइंड कर जाए, bind to side chain of protein, side chain of proteins, तो क्या होगा? ये जो प्रोटीन है, ये जो प्रोटीन ऐसे लिखते हैं, inhibitors when bind to, when bind to side chain of proteins, side chain of proteins, तो इनका शेप पुराना वाला रहा नहीं, इनके ऊपर एक एडिशनल चीज आकर के चिपक गई, और एडिशनल चीज चिपकने का मतलब है शेप चेंज हो गया, और अगर शेप चेंज हो गया बच्चों तो ये क्या हो गए, बेकार हो गए, ठीक है, ये Transport नहीं करा पाएँगे अब, ठीक है। तो हुआ क्या, इनहिबिटर या केमिकल के चिपकने से इनका जो काम था, इनका जो फंक्शन था वो खराब हो गया, फंक्शन प्रॉपर नहीं परफॉर्म कर पा रहे हैं। इसीलिए हम बोलते हैं कि जो प्रोटीन्स होते हैं, जो चैनल प्रोटीन्स होते हैं, they are highly sensitive to the inhibitors. Last point है कंट्रोल। ये मैंने अपने से नहीं लिखा हुआ है बच्चों, ये एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है। एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है कि कुछ रास्ते, रास्ते का मतलब है चैनल्स, कुछ रास्ते हमेशा ओपन होते हैं, ठीक है, और कुछ को कंट्रोल किया जाता है, मतलब जब उनकी जरूरत है, ठीक है, मान लो ये एक रास्ता है, ठीक है, अभी ये बंद है, ठीक है, कुछ रास्ते हमेशा खुले हुए हैं, मान लो ग्लूकोज का रास्ता है तो ग्लूकोज अंदर जाता जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ रास्ते बंद होते हैं, ठीक है, अब बंद है तो मान लो किसी चीज को अंदर Transport करना है तो इनका ढक्कन खुलता है, ठीक है, तो जब खोलने और बंद करने वाला चैनल हो तो हम उसको बोलते हैं कि खोलना और बंद करना कंट्रोल किया जा रहा है। तो ये भी वहीं पर होगा जहाँ पर प्रोटीन्स का इस्तेमाल है, ठीक है। ये सारे पॉइंट्स वहाँ वहाँ पर आपको दिखाई देंगे जहाँ जहाँ पर प्रोटीन्स है, और प्रोटीन्स दो ही जगह हैं, एक तो फैसिलिटेड में और एक हमारे एक्टिव में, ठीक है। तो ये हमने देख लिया बच्चों, स्पेसिफिक क्यों है, सेलेक्टिव क्यों है, ठीक है, सेंसिटिव टू इनहिबिटर्स है, कंट्रोल्ड है। अच्छा तुम सोचो कि स्पेसिफिक है तो ठीक है, सेलेक्टिव का मतलब यार सेल को पता है कि किस चीज को अंदर ले जाना है, ठीक है, किस चीज की जरूरत किस समय पर ज्यादा है। फॉर एग्जाम्पल वही मंदिर का एग्जाम्पल लेते हैं, एक ही टाइम पर कोई एक वीवीआईपी आ जाए, वीआईपी मान लो, और आगे हमारे कोई मिनिस्टर, तो ऑब्वियसली प्रेफरेंस उसको मिलेगी ज्यादा, मिनिस्टर को। अब वो अलग बात है, दोनों दोस्त है, दोनों के साथ में एंट्री हो सकती है, ठीक है, बट प्रेफरेंस किसको मिलेगी, सेलेक्ट किसको किया जाएगा, मिनिस्टर को, ठीक है, डिपेंड करता है। तो इसी हिसाब से हम बोलते हैं कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन हमारा सेलेक्टिव है, सेंसिटिव है, कंट्रोल है, सैचुरेशन है, ये चारों पॉइंट्स याद रखने हैं। मैं चाहूँ बच्चों सिर्फ लिखवा करके चले जाऊँ एनसीईआरटी में और समझाऊं ना तो कोई फायदा नहीं होगा, तो समझना है यार, ठीक है, समझने वाला चैप्टर है Transport. इसके बाद एनसीईआरटी पर आते हैं। एनसीईआरटी में ये लिखा हुआ है, ये हमारी मेम्ब्रेन है पिंक कलर वाली, इस पिंक में तीन तरीके के प्रोटीन्स हैं, तीन तरीके से Transport हो सकता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मॉलिक्यूल ए है, ठीक है, ए मॉलिक्यूल है, ए मॉलिक्यूल बाहर से अंदर की तरफ जा रहा है एक डायरेक्शन में, ठीक है, यूनी मीन्स यूनी डायरेक्शनल, एक तरह एक ही डायरेक्शन में ट्रैवल हो रहा है और इसको अपनी Transport कराने के लिए, एक लौता मॉलिक्यूल है यूनी, एक लौता मॉलिक्यूल है, इसको अपनी Transport कराने के लिए दूसरे किसी की सहारे की जरूरत नहीं, इंडिपेंडेंट। नेक्स्ट है एंटीपोर्ट। एंटीपोर्ट में क्या हो रहा है, एक मॉलिक्यूल जब अंदर जा रहा है तो उसी दौरान बी वाला बाहर आ रहा है, दोनों की डायरेक्शन ऑपोजिट है। Anti means opposite direction, anti means opposite direction, opposite direction. जैसे एक कमरा है, एक कमरे में आप बाहर जा रहे हो तो कोई अंदर आ रहा है, ऑपोजिट डायरेक्शन में, एंटी Transport, ठीक है। सिम्पोर्ट में क्या होता है, दो मॉलिक्यूल हैं, ठीक है, आपस में एक दूसरे पे dependent, but direction of travel same है, ठीक है, दोनों साथ साथ एंट्री मार रहे हैं एक साथ सेम डायरेक्शन में, उसको हम क्या बोलते हैं, सिम्पोर्ट। उसको हम क्या बोलते हैं, सिम्पोर्ट। तो तीन तरीके से हो सकता है बच्चों, इंडिपेंडेंट है तो यूनिपोर्ट, अगर ऑपोजिट डायरेक्शन में जाएगा तो ऐसी Transport को एंटीपोर्ट बोलते हैं, सेम डायरेक्शन में जाएगा तो हम उसको बोलते हैं सिम्पोर्ट। और इस तरीके का Transport आप जूलॉजी में कहीं पर पढ़ते होगे बच्चों, शायद पंप में, कि सोडियम अंदर जाता है पोटेशियम बाहर आता है। आई डोंट वांट टू, मतलब आपका, आपके लिए कंफ्यूजन नहीं क्रिएट करना चाह रही, तो मैं बहुत ज़्यादा जूलॉजी वाले एग्जाम्पल पे नहीं जा रही, पर आप ऐसे एग्जाम्पल्स पढ़ते हो, ठीक है। सो यस, तो यहाँ पर सिर्फ हमें ये समझना है, यूनिपोर्ट एक direction, antiport opposite, symport same direction, ऐसी तरीके की Transport हमारे मेम्ब्रेन्स में होती रहती है। Next, active transport. Active transport हमने क्या समझा था यार? Active Transport हमने समझा था कि ये अपहिल होता है। अपहिल का मतलब क्या है? अगेंस्ट, अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। बाकी दोनों डाउनहिल थे, क्यों? क्योंकि वो अलोंग थे। अगेंस्ट का मतलब क्या है? लो टू हाई। अब लो टू हाई भैया तो हमें पंप लगाना पड़ेगा। जैसे यार पानी जब हम नलके ऐसे ही ऑन कर देते हैं, ठीक है, तो पानी नॉर्मली आता रहता है। जब पानी में टंकी खत्म है तो हमें मोटर ऑन करना पड़ता है, पंप को ऑन करना पड़ता है, पंप फिर चढ़ाता है ऊपर, है ना, चढ़ाता है ना, तो चढ़ाने वाले मूवमेंट को हम क्या बोलेंगे? अपहिल। अपहिल क्यों चढ़ा रहे हैं? ठीक है, अपहिल Transport क्यों कर रहे हैं? क्योंकि वो कैसा हो रहा है? अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट हो रहा है, that means low to high हो रहा है। और अगर लो टू हाई करवाना है तो पंप का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, पंप का इस्तेमाल करते हैं, पंप प्रोटीन्स कह सकते हो या कैरियर प्रोटीन्स आर यूज्ड। और यहाँ पर भी प्रोटीन्स है बच्चों, तो वहाँ यहाँ पर भी वो सारी बातें आएँगी कि सैचुरेशन प्रेजेंट होगा, मतलब मैक्सिमम लेवल रीच कर जाएगा तो बंद हो जाएगा, ठीक है। प्रोटीन्स हैं तो सेंसिटिव होंगे, सेंसिटिव होंगे किससे? इनहिबिटर से, दैट मीन्स ये Transport भी सेंसिटिव होती है इनहिबिटर से। प्रोटीन्स हैं तो थोड़ा सेलेक्टिव नेचर ऑब्वियसली शो करेंगे, सेलेक्टिव भी होंगे, स्पेसिफिक भी होंगे, ठीक है। और क्या होंगे बच्चों, इनको भी कंट्रोल किया जा सकता है, ठीक है, कंट्रोल किया जा सकता है। तो यार active transport, passive transport, facilitated diffusion हमने कवर कर लिया है, ठीक है। तो प्रॉपर्टी पढ़ते हैं यार। सिंपल Diffusion में स्पेशल टाइप ऑफ प्रोटीन्स लगता है, तो सिंपल Diffusion में स्पेशल टाइप ऑफ प्रोटीन्स नहीं लगता है। आप मेरे साथ साथ इसको भरने की कोशिश करना, तभी मजा आएगा, ठीक है। यहाँ पर लगता है, यहाँ पर भी इस्तेमाल होता है। हाईली सिलेक्टिव, यहाँ पर प्रोटीन नहीं है तो सिलेक्टिव किस बात का नहीं होगा, यहाँ पर होगा क्योंकि प्रोटीन्स का इस्तेमाल लगता है, यहाँ पर भी होगा। Transport सैचुरेशन तभी होता है जब प्रोटीन का इस्तेमाल हो, प्रोटीन है नहीं, सैचुरेशन एब्सेंट होगा, यहाँ पर प्रेजेंट होगा, यहाँ पर प्रेजेंट होगा। ये अपहिल नहीं होता, ये डाउनहिल होता है, अलोंग होता है ना, ये भी क्या होता है, डाउनहिल होता है। एनर्जी खर्च नहीं होती, क्यों? क्योंकि डाउनहिल है, दैट मीन्स अलोंग है, हाई टू लो। अपहिल का क्या मतलब है? अपहिल का मतलब ये होता है बच्चों, सॉरी यहाँ पर तो अपहिल होगा ना, क्योंकि अगेंस्ट होता है, low to high, against the concentration gradient. ये एनर्जी खर्च करवाता है? बिल्कुल भी नहीं। ये पैसिव होता है, ये भी पैसिव होता है, ये एक्टिव होता है। रिस्पॉन्स टू प्रोटीन इनहिबिटर्स, यहाँ तो प्रोटीन ही नहीं है तो सेंसिटिव भी नहीं होंगे, ये सेंसिटिव होते हैं, ये सेंसिटिव होते हैं। तो बच्चों हमने तीनों में डिफरेंस भी देख लिया है। ये दोनों Diffusion के ही तरीके होते हैं, इसमें किसी का प्रोटीन का इस्तेमाल नहीं होता, इसमें प्रोटीन की फैसिलिटी देनी पड़ती है, इसमें एक्टिव, प्रोटीन, एनर्जी सब खर्च होता है, ठीक है। तो ये बच्चों मोटा मोटा हमने तीनों Short Distance Transport में, अ, डिफरेंसेस भी देख लिए और टर्मिनोलॉजीज को कवर कर लिया है। अच्छा, एक और चीज जो आपको बतानी है कि जो Facilitated Diffusion होता है ना, ये ना Facilitated Diffusion, Facilitated Diffusion जो हमने पढ़ा था, for example this Facilitated Diffusion में मैंने आपको पहले ही बता रखा है, Facilitated Diffusion का मतलब होता है सिर्फ जरिया देना, फैसिलिटी प्रोवाइड करना। कंसंट्रेशन ग्रेडियंट पहले से मौजूद होना चाहिए, दैट मीन्स यहाँ पर बाहर की तरफ ग्लूकोज का कंसंट्रेशन ज्यादा होना चाहिए, अंदर ग्लूकोज का कंसंट्रेशन कम होना चाहिए, तभी ग्लूकोज को फैसिलिटी प्रोवाइड की दी जाएगी Facilitated Diffusion के लिए। अगर ये कंसंट्रेशन नहीं है तो Facilitated Diffusion होगा भी नहीं। एनसीईआरटी ने ये बात लिखी भी हुई है बच्चों, ठीक है, that concentration gradient should already be present. Facilitated Diffusion कराना है तो concentration gradient should already be present, should already be present. यहां पर फैसिलिटी देने का मतलब ये नहीं है कि वो proteins concentration gradient develop, concentration gradient develop करेंगे, वो पहले से मौजूद होना चाहिए। प्रोटीन्स फिर उस ग्रेडियंट का इस्तेमाल करके मॉलिक्यूल को हाई से लो की तरफ भेज देगा, सिर्फ यही फैसिलिटी दी जा रही है उनको, ठीक है। ये पहले से मौजूद होना चाहिए, एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है। और एक और चीज, एक और चीज जो मैं आपको बताना चाहती हूँ, ठीक है, कि स्पेशल चैनल्स मौजूद होते हैं, ठीक है, स्पेशल चैनल्स मौजूद होते हैं, लाइक फॉर एग्जाम्पल पोरिन्स, जिसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी सेल में बताया हुआ है, ठीक है। पोरिन्स क्या होते हैं? Porins they are huge pores, huge pores that allow the movement of, that allow the movement of, that allow the movement of small sized protein, small sized protein molecule, small sized protein molecule. ये कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं? They are present on outer membrane of mitochondria, ये पढ़ा था हमने। और कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं बच्चों? क्लोरोप्लास्ट के आउटर मेम्ब्रेन पर। और कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं? Outer membrane of certain bacteria, NCERT लिखती है। बट वो बैक्टीरिया कौन से हैं बच्चों? वो बैक्टीरिया ग्राम नेगेटिव हैं। कैसे बैक्टीरिया होते हैं? ग्राम नेगेटिव के आउटर मेम्ब्रेन पे पोरिन्स मिलता है। अगर मैं अब एक सेल बनाऊं, ठीक है, ये एक सेल है, एक सेल के पास मान लो यूकैरियोटिक सेल है ना, यूकैरियोटिक सेल के पास ही तो माइटोकॉन्ड्रिया होता है। ये इसका क्या है? न्यूक्लियस है। न्यूक्लियस के पास हमारा डीएनए होता है। डीएनए प्रोटीन्स बना सकता है, वो प्रोटीन्स न्यूक्लियर पोर के थ्रू बाहर आ जाते हैं, ये पढ़ा हुआ है हमने, ठीक है। और साइटोप्लाज्म हमारे में भी हमारे पास यूकैरियोटिक राइबोसोम्स होते हैं, बट कहने का मतलब समझो, ये हमारे पास क्या है? माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया में ये हमारी क्या होती है? क्रिस्टे के फॉर्म में इनर मेम्ब्रेन, ठीक है। अब बाहर के तरफ आउटर मेम्ब्रेन में पोर्स प्रेजेंट होते हैं। इन्हीं पोर्स को क्या बोलते हैं बच्चों? इन्हीं पोर्स को हम बोलते हैं पोरिन्स। ये पोरिन्स क्या है? पोर्स हैं, छेद हैं, जिसके थ्रू Transport होगा चीजों का, ठीक है। तो ये प्रोटीन्स ऑलरेडी इनके पास अपना खुद का डीएनए भी होता है, बट इनको कुछ डीएनए बाहर से भी जरूरत पड़ती है, ठीक है। ये डीएनए जो इनके पास है बच्चों, सॉरी डीएनए नहीं, ये जो डीएनए इनके पास है माइटोकॉन्ड्रिया के पास, ये भी ट्रांसक्रिप्शन करेगा, आरएनए बनाएगा। ये सब आप ट्वेल्थ में पढ़ोगे। ट्रांसक्रिप्शन से आरएनए बनता है, आरएनए से प्रोटीन बनेगा, जिसको मैं ट्रांसलेशन बोलती हूँ, बताया हुआ है सब, ठीक है। तो ये भी प्रोटीन बना सकता है अपने अंदर, कोई बड़ी बात नहीं है, बट इनको कुछ प्रोटीन्स बाहर से भी जरूरत पड़ती है जो न्यूक्लियस बनाता है। तो उन प्रोटीन्स, ये प्रोटीन्स को किसके थ्रू भेजेंगे अंदर? इसी पोरिन्स के थ्रू। तो देखो पोरिन्स किसमें मदद कर रहा है? पोरिन्स भी एक तरीके का चैनल है, वो जरिया है जिसके चीज, जिसके थ्रू चीजों का Transport किया जा रहा है। बट ये पोरिन्स कहाँ कहाँ पे प्रेजेंट है ये लिखा हुआ है, ठीक है। प्लांट्स में क्या होता है? In case of plants, एक्वापोरिन्स प्रेजेंट, ठीक है। एक्वापोरिन्स किसके बने होते हैं? 8 एक्वापोरिन्स क्या है बच्चों? ये भी एक तरीके के चैनल हैं, स्पेशल चैनल्स हैं जो प्लांट्स में मूवमेंट कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। क्या कराने के लिए? मूवमेंट कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और प्लांट्स में कितने टाइप ऑफ एक्वापोरिन्स मिलते हैं? 8 different types of aquaporins are present in case of plants, ठीक है। तो ये हमने देख लिया है बच्चों कि स्पेशल चैनल्स के किसके बारे में है, पोरिन्स के बारे में, ठीक है, किसके बारे में? पोरिन्स के बारे में। और ये Facilitated Diffusion के अंदर दे रखा है हमारी एनसीईआरटी में, बिकॉज आप इसमें देख सकते हो कोई एनर्जी वगैरह खर्च नहीं हो रही है। There they are the special channels which are there for the purpose of transport. Clear है? ओके। अच्छा, आप कहीं कहीं ना बच्चों को ये कंफ्यूजन आ सकता है, कंफ्यूजन आ सकता है, मैं क्लियर कर देती हूँ। अम, यहाँ पर हम यहाँ पर बोलते हैं कि पानी अंदर आ सकता है, पानी भी तो मतलब पानी है, तो पानी मतलब पानी इन द सेंस कि पानी कैसे आ सकता है, ये तो टेल है, ये तो नॉन पोलर है, पानी बड़ा छोटा है, जगह अपनी बना लेता है और डिफ्यूज कर जाता है। बट जो हमारे बड़े-बड़े मॉलिक्यूल्स होते हैं, जो पोलर मॉलिक्यूल्स होते हैं, वो इस रास्ते से नहीं आ सकते, इसीलिए उन पोलर मॉलिक्यूल्स को हमें diffusion के थ्रू भेजना पड़ता है। और वो कैसी diffusion है? Facilitated Diffusion के थ्रू, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है। सारी एनसीईआरटी की लाइन कवर कर ली है, ठीक है, कंफ्यूजन होने वाली बात नहीं है, बस कंसेप्चुअल चैप्टर है और डाउट्स वगैरह अगर आते हैं तो बस एक बार एनसीईआरटी रीड करना बच्चों अच्छे से, आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाएँगे। तो आज के चैप्टर में हमने सिर्फ क्या पढ़ा है बच्चों, आज के चैप्टर में वी हैव कवर्ड कि what is Short Distance Transport, ठीक है, what is Short Distance Transport. Next जब हम पढ़ेंगे, नेक्स्ट जब हम पढ़ेंगे तो हम ये देखेंगे कि लॉन्ग डिस्टेंस Transport क्या होती है, ठीक है। बट आई वुड सजेस्ट कि चैप्टर पूरा का पूरा इंटरलिंक्ड है। अगर आप ये नहीं समझोगे कि एक्टिव क्या होता है, पैसिव क्या होता है, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट क्या होता है, हाई कब होता है, लो कब होता है, पंप्स का कहाँ पर इस्तेमाल है, प्रोटीन्स का कहाँ पर इस्तेमाल है, प्रोटीन्स का अगर इस्तेमाल है तो कहाँ पर एटीपी खर्च हो रही है, कहाँ पर एटीपी नहीं खर्च हो रही, ठीक है, वो सब ये सब समझोगे बच्चों तभी इसकी मदद लेकर के हम लॉन्ग डिस्टेंस Transport कवर कर पाएँगे, ठीक है। सो यस बच्चों, this is all for today's lecture. तो नेक्स्ट टर्म में मिलते हैं, तो इसके आगे का डिस्कस करेंगे अलॉन्ग विद सम क्वेश्चंस, ठीक है। सो बाय बाय बच्चों, एनसीईआरटी जरूर रीड करना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye and take care.